Welcome friend, Yukti IAS की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं amar arvind आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो आज 11 सितंबर है, तो दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण न्यूज़पेपर में आप लोगों के लिए PT प्रारंभिक परीक्षा, मेंस और इंटरव्यू ओरिएंट कौन-कौन से न्यूज़ को कवर किया गया है, उसके मेन पार्ट और सब पार्ट पर हम लोग चर्चा करते हुए आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और जो हमारे पुराने और नए लिसनर हैं, चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और महत्वपूर्ण कमेंट कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक प्रोवाइड किया गया है। ऐप का लिंक, yukti IAS ऐप का लिंक प्रोवाइड है, वेबसाइट का लिंक है और टेलीग्राम चैनल का भी लिंक दिया हुआ है, तो आप लोग जरूर जुड़ सकते हैं। Dainik Jagran News Analysis का जो अंडरलाइन पीडीएफ होता है वो Dainik Jagran news analysis Telegram channel पर है, आप लोगों को जिसका लिंक कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप लोग उससे जुड़कर प्राप्त कर सकते हैं। चलिए आज के न्यूज़ में हम लोग देखते हैं क्या एग्ज़ाम ओरिएंट टॉपिक है और उस पर किस रूप से हमें जानकारियाँ या की नोट्स इकट्ठा करना चाहिए। हालांकि ग्रुप में आप लोगों को की नोट्स कैसे बनाया जाएगा दैनिक जागरण न्यूज़ से रिलेटेड, तो आप लोग के लिए एक वीडियो अवेलेबल कराया गया है, वो भी आप लोग देख सकते हैं। साथ ही साथ कल ग्रुप में की, की नोट्स बना के मैंने सेंड किया है, तो आप लोग उसे भी फॉलो कर सकते हैं, उसी आधार पर सारे की नोट्स बना सकते हैं। देखिए, पहला जो चीज़ें, पहला जो न्यूज़ है वो पॉलिटिकल व्यू से रिलेटेड है, तो आपको यह एग्ज़ाम ओरिएंट नहीं होगा, तो इसे दरकिनार कीजिए। चीज़ें जो भी हैं इससे संबंधित वाद प्रतिवाद होगा जो आप लोग आगे देखिएगा। चलिए, एक ये टॉपिक है, यह बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, बौद्धिक संपदा अधिकार आर एंड डी अर्थात रिसर्च एंड डेवलपमेंट रिलेटेड जो जीएस यूपीएससी के जीएस पेपर 3 में आप लोगों को यह काम देगा, वहाँ से यह टॉपिक आज का न्यूज़ कवर करता है। तो आप लोग यूपीएससी के पेपर 3 को देख लीजिएगा और साथ ही साथ पीसीएस में जहां यह टॉपिक होगा बौद्धिक संपदा अधिकार से संबंधित और आर एंड डी से अनुसंधान और नवाचार से संबंधित, उसे आप लोग देख सकते हैं। तो आप उसे ज़रूर कवर कीजिएगा ताकि आप लोगों का न्यूज़ आप लोग कवर कर सकें। तो चलिए, अनुसंधान और नवाचार वैश्विक केंद्र बनेगा भारत, इसके संदर्भ में न्यूज़ है, तो इसे हम लोग कोरिलेट करेंगे ताकि चीज़ें एग्जाम ओरिएंट बनाया जा सके। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा आर एंड डी के संबंध में वैश्विक केंद्र बनाने के लिए विभिन्न मोर्चों पर एक साथ काम करने का आह्वान किया गया है। अर्थात आग्रह और कार्य और गतिविधि सरकार के स्पष्ट हुई है कि आर एंड डी के क्षेत्र में अब सरकार प्रतिबद्धता के साथ कार्य करेगी। तो बहुत ही बेहतर यह कदम होगा सरकार के लिए, देश के लिए, कि इस प्रकार के विषयों पर भी सार्वजनिक रूप से प्रधानमंत्री वैश्विक पटल को लाने के लिए कार्य कर रहे हैं। बहुत से ऐसे कार्य हैं जो सरकार के द्वारा की जा रही है, जिसमें आर एन डी भी एक महत्वपूर्ण योगदान है। इसके स्थिति को हम लोग अभी समझेंगे, ग्लोबल स्तर पर क्या स्थिति है। देखिए, एक आंकड़ा दिया गया है, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स रैंकिंग में भारत इक्यासीवें से छियालीसवें स्थान पर आ गया। और ये एग्जाम में आप लोगों को पीसीएस के एग्जाम में, PT में या में आपको यूपीएससी के प्रारंभिक परीक्षा में ऑप्शन में पूछता है, तो आप इसे ज़रूर शामिल कीजिएगा ताकि एग्ज़ाम ओरिएंट चीज़ों को कवर कर सके। तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स रैंकिंग में भारत कितने स्थान पर अभी है? वर्तमान में छियालीसवें स्थान पर है। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ से देखने की की नोट्स को हम लोग देखते हैं क्या है। तो देखिए, दो रिपोर्ट आप लोग को याद रखना, एक नीति आयोग का आयोग का और एक जो नवाचार से संबंधित रिपोर्ट जारी किया गया वो भी आपको देखना चाहिए। तो पहले हम लोग नीति आयोग को देखते हैं वो क्या है। तो अनुसंधान और विकास में अर्थात रिसर्च एंड डेवलपमेंट भारत सबसे कम खर्च करता है। तो इसके लिए रिपोर्ट जुलाई 2022 में आया था, याद रखिएगा जुलाई 2022 में ही यह रिपोर्ट आया है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है इस वर्ष के लिए और अगले वर्ष तक के लिए। तो इंडेक्स 2021 के नाम से ये आया, इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 में भारत अनुसंधान और विकास आर एन डी में सकल व्यय विश्व के महत्वपूर्ण अर्थव्यवस्थाओं में सबसे कम है। याद रखिएगा, जो सकल जीडीपी है उसमें जो विश्व के महत्वपूर्ण अर्थव्यवस्थाओं में सबसे कम है। या तो हम यह भी कह सकते हैं जो हम पांचवी अर्थव्यवस्था है या टॉप टेन जो अर्थव्यवस्था उसमें मान सकते हैं, या हमारे ब्रिक्स संगठन है उसमें भी हम लोग कह सकते हैं, जो उसकी तुलना के आधार पर यह बताया जा सकता है कि आर एन डी के क्षेत्र में हम लोग बहुत ही कम खर्च करते हैं, जो कि इस क्षेत्र में व्यापक रूप से कार्य करने की जरूरत है। भारत अनुसंधान एवं विकास में प्रति व्यक्ति तैंतालीस अमेरिकी डॉलर खर्च करता है। ध्यान रखिएगा, फोर्टी थ्री डॉलर खर्च करता है प्रति व्यक्ति, अर्थात जितना भारत सरकार अपने कुल जीडीपी का खर्च करता है वो अनु बैठता कितना है पर भारतीयों पर, प्रति व्यक्ति तैंतालीस डॉलर मात्र। और विश्व में कुछ और ही स्थान रखता है, जिसमें अमेरिका लगभग ग्यारह हज़ार से समथिंग एबव ऊपर रखता है, किसी वर्ष वो और भी ज़्यादा आ जाता है डॉलर के हिसाब से। भारत नवाचार सूचकांक हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी किया गया, जो राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों उनके नवाचार प्रदर्शन के आधार पर है। इंडेक्स में क्या खास है यह आप लोग याद रखिएगा, यहाँ से आप लोगों को प्रश्न पूछा जा सकता है, जिसमें ब्रिक्स या आसियान देशों के बराबर होने वाले भारत के खर्च को बढ़ाने की जरूरत है। तुलना यहाँ बताई गई है ब्रिक्स देशों के, आसियान के जितने देश है उसके संदर्भ में बताई गई कि वहाँ के अनुपात में भारत आर एन डी उसका कम है, तो इसे बढ़ाने की ज़रूरत है।
रूस प्रति व्यक्ति दो सौ पचासी अमेरिकी डॉलर खर्च करता है, जबकि ब्राज़ील एक सौ तिहत्तर अमेरिकी डॉलर खर्च करता है और साथ ही साथ मलेशिया दो सौ तिरानवे अमेरिकी डॉलर प्रति व्यक्ति के हिसाब से खर्च करता है। ध्यान रखिएगा। तो जो इस प्रकार के चीज़ें हैं हम लोग को जाननी चाहिए कि अनुपात में जो हमारे महत्वपूर्ण देश है जिसके साथ हमारे संबंध बेहतर है उसके अनुपात में भारत कितना खर्च करता है। तो रूस के संदर्भ में कितना खर्च करता है, रूस कितना खर्च करता है अपने आर एन डी क्षेत्र पर दो सौ पचासी अमेरिकी डॉलर, ब्राज़ील एक सौ तिहत्तर अमेरिकी डॉलर और मलेशिया दो सौ तिरानवे। और हम लोग कितना करते हैं, केवल उनचास डॉलर करते हैं। तो कितना अंतर होता है देखिए। एक्चुअली देखिए आर एन डी क्यों ज़रूरी है किसी देश के लिए, यह आप लोग पहले समझिए, तो आगे हम लोग बात करेंगे। आर एन डी जब किसी देश में व्यापक तरीके तरीके से किया जाता है, बृहद पैमाने पर किया जाता है, तो किसी विषय पर हम सबसे न्यूनतम विकल्प को तलाशने की तलाशने की कोशिश करते हैं। अर्थात किसी समस्याओं का न्यून बृहत्तम समाधान ढूंढने के संदर्भ में भी आर एन डी कार्य करता है। केवल आर एन डी इसे नहीं समझिए कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट साइंस के सेक्टर में ही हो रहा है। हम किसी पॉलिटिकल व्यू के संदर्भ में भी आर एन डी कर सकते हैं, किसी राजनीतिक और राजनयिक संबंधों के संदर्भ में भी आर एन डी कर सकते हैं। तो यह होता है आर एन डी एक व्यापक अवधारणा है जिसमें हर क्षेत्र में रिसर्च एंड डेवलपमेंट होना चाहिए, ताकि हम विभिन्न समस्याओं के संदर्भ में बृहत्तम समाधान की सम, समाधान को प्राप्त कर सके और न्यूनतम संसाधन के साथ अधिकतम उसका उपयोग कर सके। जैसे आप सोचिए, गरीबी हमारी समस्या है, सबसे बड़ी समस्या के रूप में है, बेरोजगारी समस्या है, तो आर एन डी इस क्षेत्र में होगा। विभिन्न प्लेटफॉर्मों पर लाकर विभिन्न स्वयं सहायता समूह, सरकारी एजेंसियां और भी जो इसके हितधारक है उनको यह अवसर दिया जाएगा कि गरीबी और बेरोजगारी के संबंध में आप हमारे डाटा कलेक्ट करके दीजिए ताकि हम इस पर बेहतर योजनाओं को को लागू कर सकें। या इसके संदर्भ में आप ये भी समझ सकते हैं, एक टेंडर कोई निकाला जाता है, मान लीजिए एक पुल का टेंडर है, टेंडर निकाला जाता, टेंडर की यहाँ खूबी क्या है, टेंडर में कहने का मतलब है कि सरकार एक पुल बनाना चाहती है, मान लीजिए दस किलोमीटर का एक रोड है, उसमें आपको पुल है, तो टेंडर जब निकालेगी बहुत सी सर, सरकार निजी कंपनियां और लिमिटेड कंपनियां आपको इसमें अपना टेंडर भरेगी और सरकार इसमें क्या देखती है, सबसे कम दाम में इसे कौन पूरा करता है, सबसे बेस्ट क्वालिटी किसका होगा और अधिक मेंटेनेंस कौन कर सकता है, तो यह क्या होता है, आर एन डी का ही पार्ट कहा जाता है। तो जो कंपनियां इसे करती है वो आर एन डी पर ज़्यादा फोकस करके काम करती है। तो देखिए ये सार्वजनिक सेवाओं में भी कार्य किया जा सकता है आर एन डी। इसलिए किसी देश के लिए आर एन डी बहुत ही महत्वपूर्ण पक्ष है। अगर जिस देश में आर एन डी न्यूनतम स्तर पर खर्च होता है उनके पास किसी भी समस्या के समाधान के लिए बृहदम व्यापक कदम नहीं हो सकते और छोटे-छोटे समस्याओं में देश फंसा रहेगा और विकास के मानक को तय नहीं कर सकेगा। इसलिए विकसित राष्ट्र बनना है तो सबसे पहले ये चीज़ सभी चीज़ों के साथ-साथ आर एन डी पर भी विकसित रूप से हम लोग कार्य करना होगा। देखिए यहाँ पर ब्राज़ील 1.6, यहाँ पर देखिए सकल घरेलू उत्पाद प्रतिशत के रूप में भारत अनुसंधान विकास में सकल व्यय का एक दशक से 0.7% पर स्थित है। पिछले 10 वर्षों में भारत 0.7% के जीडीपी खर्च पर टिका हुआ। सोच के देखिए, हम पांचवी अर्थव्यवस्था बनने जा रहे हैं। अंतरिक्ष के क्षेत्र में हमारा महत्तम स्थान है। अब सैन्यकरण में, सैन्य में, सैन्य के हथियारों में भी हम नए नए मानक तय कर रहे हैं, तो उसमें आर एन डी केवल 0.7% ही खर्च किया जाता कुल जीडीपी का। सोच के देखिए कितनी बड़ी विरोधाभास है। अगर इसको 2 से 3% तक कर दिया जाए तो जो भी क्षेत्र अभी डेवलप हो रहे और भी बेहतर तरीके से वो डेवलप होंगे और नए नए क्षेत्र में इनोवेशन आने की संभावना बनी रहेगी। तो यहाँ से हम लोग कैश जनरेट कर सकते हैं, अर्थात आय जनरेट कर सकते हैं देश को। उससे एक, एक रिसर्च है, अगर हम एक रुपया आर एन डी पर खर्च करते हैं तो उसके बनिस्बत 11 से 12 गुना आपको उसका बेनिफिट किसी न किसी रूप से देश के जीडीपी को प्राप्त होता है। ध्यान रखिएगा, यह आंकड़ा है विश्व के विभिन्न संस्थाओं द्वारा बताया जा रहा है। अगर हम एक रुपया खर्च करते हैं तो उसका 11 से 12 गुना, 12 गुना अर्थात 11 से 12 रुपया उसके देश के जीडीपी में ग्रोथ करता है, उसको योगदान करता है। तो इसलिए सोच के देखिए आर एन डी कितना महत्वपूर्ण पक्ष है। तो ब्राज़ील एक सौ, ब्राज़ील 1.6% अपने जीडीपी का खर्च करता है, दक्षिण अफ्रीका 0.83% खर्च करता है, जबकि भारत की तुलना में से सब खर्च कम है। तो ध्यान रखिएगा भारत का इसकी तुलना में भी खर्च कम है। अनुसंधान और विकास आर एन डी में ख-, कम खर्च करने के बाद भारत, रूस, ब्राज़ील और दक्षिण कोरिया जैसे तुलना में अधिक शोध पत्र प्रकाशित होते हैं। ध्यान रखिएगा यहाँ एक चीज़, यहाँ पर रिसर्च पेपर जो है ना, इन सब देशों से कम खर्च, कम अधिक यहाँ पर लाया जाता है, शोध पर प्रकाशित होते इसके संदर्भ में, क्योंकि यहाँ पर कुछ चीज़ें सस्ती है जिसके कारण शोध पत्र से संबंधित जो समस्याएं हैं इन देशों में वो यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर वो लेबर कॉस्ट कम पड़ता है, पेपर कॉस्ट कम पड़ता है, साथ ही यहाँ पर डिग्रियाँ जो हैं वो भी व्यापक तरीके से बांटी जाती हैं। तो यह भी एक सम, इन पक्ष, इसका एक नेगेटिव पक्ष है कि शोध पर तो अधिक प्रकाशित हो रहा है पर उसका आउटपुट कहीं ना कहीं कम प्राप्त हो रहा है। तो इस पर भी सरकार को काम करने की ज़रूरत है। केवल शोध पत्र के प्रकाशन से ही हम आर एन डी के विभिन्न पक्षों को शामिल नहीं कर सकते हैं। तो यह भी एक सोचने और समझने वाली बात है। इसमें देखिए डाटा आपको मैं नीति आयोग का एक रिपोर्ट आपको शेयर कर दूंगा ग्रुप में, जिसमें विभिन्न राज्यों में आर एन डी के संदर्भ में क्या खर्च किया गया उसे आप लोग जरूर की नोट्स में शामिल कर लीजिएगा ताकि आंसर इम्प्रूव हो जाए हो जाए। जिसमें कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र, गुजरात, उड़ीसा जैसे राज्य जो हैं आर एन डी में अच्छे खासे खर्च करते हैं। तो आप लोग तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, ये सब जो स्टेट है जिसमें बिहार, उत्तर प्रदेश आपको बहुत ही कम आर एन डी पर खर्च कर रहा है। तो आप लोग को इससे रिलेटेड जो डाटा है, हालांकि ये डाटा 2021 का है तो आप लोग इसे ज़रूर मैच कीजिएगा, इसलिए मैंने यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया था। 2022 का डाटा भी मैंने पढ़ा नहीं, इसलिए मैं यहाँ इंक्लूड नहीं किया हूँ। जो चीज़ें मैंने अभी जिस पर रिसर्च नहीं किया, आर एन डी नहीं किया है, तो मैं भी उसे आप लोगों को शामिल नहीं करता, आप लोग नोट्स में देखते होंगे। तो इसलिए मैं पहले उसको रिसर्च कर लेता हूँ ताकि और भी बेहतर तरीके से आप लोगों को चीज़ों को समझाया जा सके, बताया जा सके और किस रूप से उसे यूज करना यह सबसे इम्पॉर्टेंट है। साथ ही साथ देखिए एक एक रिपोर्ट आप लोगों को याद रखनी है, अनुसंधान विकास से संबंधित खर्च प्रणाली अर्थात research and development ecosystem, जो हमारे यहाँ इकोसिस्टम है, खर्च का जो इकोसिस्टम, उसे हम लोग किस रूप से एक रिपोर्ट जारी करता है प्रधानमंत्री का आर्थिक सलाहकार परिषद द्वारा। इस खर्च प्रणाली से आधार शीर्षक आधारित एक रिपोर्ट संकलित किया गया है और यह प्रत्येक साल जारी किया जाता है। तो यह भी महत्वपूर्ण है। इसमें बताया गया रिपोर्ट में खास क्या है यह आप लोग को जानना चाहिए कि अनुसंधान और विकास से संबंधित व्यय वृद्धि सकल घरेलू उत्पाद वृद्धि में अनु, अनुरूप होनी चाहिए। जैसे जितना आप लोगों का जीडीपी किसी देश का बढ़ रहा वैसे ही आर एन डी पर भी खर्च होनी चाहिए। पर यहाँ पिछले दस साल से यह स्थिति कहीं विपरीत दिशा में देखने को मिलती है। जीडीपी ग्रोथ तो कर रहा है पर आर एन डी पिछले दस साल से उसी स्तर पर बना हुआ है। तो यहाँ सबसे पहले क्या बात बोली गई है, जिस प्रकार सकल घरेलू उत्पाद में जीडीपी में वृद्धि होती है उसी तरह उसी अनुपात में आपको अनुसंधान और विकास आर एन डी में भी खर्च होनी चाहिए। सबसे पहले इस रिपोर्ट की खास बात है।
इस व, इस व्यय को वर्ष 2022 तक जीडीपी की 2% होनी चाहिए थी, यह बात इस रिपोर्ट में कही गई, पर अभी भी 0.7% ही अब पिछले 10 वर्षों से कायम है। उससे पहले भी यही स्थिति थी, ऐसा नहीं कि पहले 5% या 10% हम लोग आर एन डी पर खर्च करते थे जीडीपी का, ऐसा नहीं है, वहाँ भी स्थिति ऐसे ही थी। तो आप लोग इसे और भी व्यू से न समझ लें, इसलिए मैंने ये बात बोल दी है। पर आंकड़े 10 साल का ही आप लोगों को इस रिपोर्ट में दिया गया, इसलिए मैंने 10 साल का ही चर्चा कर रहा हूँ। एक्चुअली देखिए, बात यह है कि भारत में कभी भी आर एन डी को व्यापक स्तर पर उठाया नहीं गया। इस मामले आर एन डी से कितना कितना हमें डेवलपमेंट मिल सकता है, जीडीपी ग्रोथ कैसे होता है, विदेशी निवेश हमें कैसे प्राप्त हो सकता है, इस पर कभी भी कितनी ही समितियां रिपोर्ट ने इसकी अनुशंसा की है, पर इसे प्राथमिकता के स्तर पर कभी लाया नहीं गया है। तो इसलिए यह एक इसका पक्ष भी है, नेगेटिव पक्ष। अगर आर एन डी को एक उद्देश्य के रूप में कार्य करने लगे तो भारत इससे बहुत अर्न कर सकता है जीडीपी ग्रोथ में से। देखिए, जीडीपी के कुल ग्रोथ में ये 2 से 3% का योगदान कर सकता है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है यह। और हमारा देश जो विकसित हो रहा है, पांचवी अर्थ इकोनॉमी बन रहा है और 47 तक लक्ष्य जो है उसको प्राप्त करने के लिए आर एन डी में कम से कम 2% से अधिक आपको जीडीपी का 2% अधिक खर्च करना होगा, तो ही जाके और भी व्यापक स्तर पर हम लोग लक्ष्य को प्राप्त कर सकेंगे। देखिए एक सेकेंड, और एक भी चीज़ें हैं। आर एन डी सार्वजनिक निवेश जीडीपी में एक अंश के रूप में पिछले 2 दशक से स्थिर है। जैसे मैंने क्या बताया, जीरो पॉइंट छः सेवन प्रतिशत के स्तर पर टिका हुआ पिछले 2 दशक, पहले एक दशक की बात थी, उस अब सार्वजनिक क्षेत्र में आपको जो पब्लिक सेक्टर की जो आर एन डी होती है उसमें 2 दशक से ऐसी स्थिति बनी हुई है। और यह निवेश जीडीपी में लगभग 0.6% से 0.7% पे स्थिर है। तो 0.6% से लेकर 0.7% आर एन डी पर खर्च करता है जो बना हुआ है। अमेरिका में 2.8%, चीन में 2.1%, इजराइल में 4.3%, कोरिया में 4.2% देशों में निवेश से काफ़ी कम है। यहाँ पर विभिन्न देशों की तुलना की है, जिसमें इजराइल जो है, और इजराइल आप समझ सकते हैं, इजराइल जो सशक्त हुआ है देश बना है, जो एक मैं एक कहावत भी बोलता हूँ, जो शेर के जबड़े में फंसा हुआ एक मेमना है, इसे माना जाता था पहले, पर इसने उस भ्रंश को तोड़ दिया है। और अब जो यह है कि मेमने के मुंह में सारे शेर फंसे हुए हैं, यह अब कहावत इसे बोला जाता है। पर मेमना का संदर्भ इसे कभी भी आप लोग नहीं लगाइएगा कि कमज़ोर राष्ट्र है इजराइल। इजराइल पूरे अरब कंट्री को अकेला अपने बल पर उसकी सख्त सैन्य शक्ति को, उसके ग्रोथ को टक्कर देता है, तो प्लीज़ याद रखिएगा।
ये चीज़ें। तो आर एन डी सबसे इम्पॉर्टेंट है। देखिएगा इजराइल का आप लोग उदाहरण ले सकते हैं, इजराइल का कोई भी पार्ट आप उठा लीजिए, आप अंतरिक्ष के संदर्भ में अच्छे कार्य किए जा रहे हैं, कृषि और उसके संबद्ध क्षेत्र हो वहाँ भी नवाचार बहुत बेहतर आर एन डी किया जा रहा है। डिफेंस में आपको देखने को मिलेगा वहाँ आर एन डी का व्यापक स्तर देखने को मिल रहा है। शिक्षा के क्षेत्र में आर एन डी बेहतर तरीके से कर रहा है उसका प्रयोग। तो आर एन डी सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है किसी भी देश को और भी विकसित राष्ट्र की श्रेणी में लाने के लिए। अब रिपोर्ट में कुछ सुझाव दिए गए हैं, आपको यहाँ से मेंस में प्रश्न किया जा सकता है, ध्यान रखिएगा। भारत में आर एन डी निवेश करने के लिए केंद्र सरकार प्रमुख निवेशक है, जबकि उन्नत देशों में यह निजी क्षेत्र में आर एन डी मुख्य निवेशक होते हैं। यहाँ कितना विरोधाभास है। अगर किसी भी देश का आर एन डी डेवलप करना है तो प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा देना होगा, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर में प्रतिस्पर्धा बनी की प्रवृत्ति होती है। बेहतर तरीके से आर एन डी कम लागत में अधिक आउटपुट अर्थात कम इन, कम इनपुट में अधिक आउटपुट देने की क्षमता रखते हैं, मामला रखते हैं। पर सरकारी एजेंसियां यथास्थिति लाल फीताशाही जैसे प्रवृत्तियों से बनी रहती है। यही सबसे बड़ा मुख्य कारण है कि भारत में आर एन डी पिछले 20 सालों से स्थिरता की स्थिति में है, क्योंकि सार्वजनिक क्षेत्र में जो आर एन डी होता है वो यहाँ पर कॉन्सेप्ट है, न कि निजी क्षेत्र वाले कॉन्सेप्ट यहाँ डेवलप है। इसलिए इस क्षेत्र में कुल व्यय राज्य सरकार और निजी क्षेत्र के भागीदार बढ़ाए जाने की आवश्यकता है। स्पष्ट रूप से ये बात, अब यहाँ पर बहुत सी पार्टियाँ या राजनीतिक पार्टियाँ या बुद्धिजीवी वर्ग ये बोलेंगे कि निजी क्षेत्र को भी इसमें शामिल कर लिया गया है। तो अरे भाई ये समझने की बात है, सरकारी कंपनियाँ 10 हैं मान के चलिए, public sector university, public sector जो सेक्टर के जो इंटरप्राइजेज लिमिटेड जो कंपनियां होती हैं, मान लीजिए 10 महारत्न है, 107 नौ रत्न है, मिनी रत्न 17 के आसपास, तेरह, तेरह के शायद आसपास से, मैंने अभी रिकॉल, मैं रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, पर इतना ही होगा जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। तो आप याद रखिए कि इतनी कंपनियां ज़्यादा रिसर्च करेंगे, 1000 से अधिक निजी कंपनियां जो विप्रो है, रिलायंस है, अदानी है, आपको टाटा समूह है, जैसे अनगिनत कंपनियां हैं, हज़ार से अधिक ऐसी कंपनियां हैं जो छो-, छोटे से लेकर बड़े स्तर के सभी कंपनियां भारत में हैं। यहाँ 100 से अधिक यूनिकॉर्न कंपनियां हैं। तो यह आप सोच के देखिए, तो वो सबसे अधिक निवेश करेगी, इन रिसर्च एंड डेवलप करेगी या सरकारी एजेंसियां। इसलिए निजी क्षेत्र को इसमें बढ़ावा देने की ज़रूरत है। तो आप लोग इस चीज़ को समझिएगा, काउंटर इसी आधार पर कीजिएगा, प्रश्न आ जाए तो।
राज्यों को भी, राज्यों को भी केंद्र के साथ मिलकर संयुक्त रूप से सामाजिक रूप से अभिकल्पित केंद्रीय प्रायोजित योजनाओं अर्थात सेंटर स्पॉन्सर्ड स्कीम जो होता है के माध्यम से अनुसंधान एवं नवाचार कार्यक्रम को संयुक्त रूप से वित्त पोषण करने का सुझाव देती है। तो देखिए, केंद्र सरकार को राज्य सरकार के साथ मिलकर, स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलकर जो सी एस एस स्कीम होती है उसके साथ आर एन डी करने की प-, की सुझाव दिया गया। तो यहाँ समस्या यह है कि वित्त का प्रबंधन कैसे होगा, वित्त का, वित्त का, वित्त कैसे लाई जाएगी, क्यों पहले ही हम विभिन्न विदेशी, विदेशी जो हम लोग कर्ज लिए हुए उसका, उसका दबाव है, साथ ही साथ राजकोषीय दबाव है, राज्यों का कर्ज है, यह भी सभी फैक्टर देखने को मिलता है। तो ये सब पार्ट आप लोग को देखना और समझने की ज़रूरत है, तो आप लोग इन सब चीज़ों को देखिएगा। मौजूदा जो कर कानून, कॉर्पोरेट कानून है, सी एस सामाजिक दायित्व सी एस आर निवेश में आर एन डी में शामिल करने के पक्षधर है। मैंने कभी एक लेख लिखा था आप लोग को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, और उसे मैंने टैग भी किया था पी एम ओ ऑफिस और जो पी एम है हमारे नरेंद्र मोदी उनको, कि सी एस आर को, को भी आपको, नीति आयोग को भी मैंने टैग किया था। मैं आपको ये दिखाऊंगा या मैं स्क्रीनशॉट अगर रखा होगा उसे तो मैं आपको बताऊंगा। मैंने दो साल पहले ही ये बात बोला था, जब मेक इन इंडिया प्रोग्राम जब आया था उसके समय मैंने बोला था सी एस आर को आर एन डी के क्षेत्र में डेवलप करने की ज़रूरत है। जो दो प्रतिशत का सी एस आर है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है, जिसमें आप कोई भी कंपनियां सामाजिक दायित्व के संदर्भ में समाज के कल्याण के लिए कार्य कर सकती है, तो उसके लिए वो अपना वित्त उसे देगी, तो उसके लिए विभिन्न तरीके हैं। तो उस, जिसमें आर एन डी को मैंने कहा था उस समय कि आर एन डी के क्षेत्र को भी खोल दिया जाए सी एस आर के दायरे को में, इसे जोड़ दिया जाए ताकि कंपनियां आर एन डी को सामाजिक दायित्व के संदर्भ में काम कर सके और बेहतर इनोवेशन कहीं ना कहीं समाज में वो प्रभाव देखने को मिलेगा उसका, और यह देश के हित के लिए होगा। और मैं इन्हें इसे लगभग मेक इन इंडिया प्रोग्राम के बाद लगभग नीति आयोग को यह मैंने टैग किया था, और मेरे पास अगर उसका स्क्रीनशॉट होगा तो मैं ज़रूर आप लोगों को आज शेयर करूंगा, ताकि देखिएगा जो चीज़ें कॉन्सेप्ट है वो आज न कल आपको लागू करना ही होगा, या किसी कमेटी के सुझाव को लाना ला, देना पड़े या किसी, अ, रिम-, कम, किसी कमेटी के सुझाव को या किसी रिपोर्ट के माध्यम से सुझाव दिए जा रहे हैं, तो केंद्र सरकार को ऐसे कदम उठाने चाहिए। हम देखिए किसी ऐसे पार्ट को डेवलप कर सकते हैं जहां से वित्त का वित्त का आवंटन हो सके, वित्त का व्यवस्था किया जा सके और कम से कम इनपुट से अधिक आउटपुट हम लोग प्राप्त कर सके। ऐसे सभी क्षेत्र को हमें जोड़ने की ज़रूरत है ताकि हमारा देश अग्रिम श्रेणी में आए और इकोनॉमिकल जीडीपी के संदर्भ में हम मजबूत हो, प्रति व्यक्ति आय के संदर्भ में मजबूत हो। जो विरोधाभास है आंकड़ों में उसको कम किया जा सके। हम अभी भी पांचवी अर्थव्यवस्था है, पर हमारा प्रति व्यक्ति आय कितना है या प्रति व्यक्ति खर्च कितना है आर एन डी के संदर्भ में, तो यह भी एक विरोधाभास है। तो आप लोग समझिएगा, ये सब चीज़ें समझने की देश है। विकसित देश के प्रति व्यक्ति आय और हमारे प्रति व्यक्ति आय में लगभग दस गुने का अंतर देखने को मिलता है। कहीं भी किसी किसी देश में पंद्रह गुने का भी अंतर देखने को मिलता है, पर हम विश्व के पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। तो उसके कारण जनसंख्या एकमात्र हो सकता है, पर हमें आय के साधन को और भी बढ़ाने की ज़रूरत है। तो यही छोटे-छोटे पार्ट जहाँ से हम वित्त को, को संग्रह कर सकते हैं, तो इसके लिए हमें विभिन्न विकल्प को तलाशने की ज़रूरत है। तो यह भी एक सुझाव दी है रिपोर्ट ने। नवीन ज्ञान और वृद्धि हेतु सुदृढ़ आधार पर स्थापना के लिए तेजी से निवेश के साथ आविष्कार और ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था दोनों आर एन डी के प्रभाव को संकलन करने का सुझाव देती है। देखिए यहाँ पर निजी की भी बात की गई है। इनोवेशन और औद्योगिक आर एन डी के क्षेत्र में भारत के नेतृत्व सुनिश्चित करने के लिए आर एन डी निजी क्षेत्र को बढ़ावा देना होगा। तो जो मैंने आपको बताया कि आर एन डी के लिए क्या है, औद्योगिक क्षेत्र भी, उसको भी आप लोग को डेवलप करना, जो वर्तमान में जीडीपी का मात्र zero point three five percent है। रिपोर्ट के माध्यम से पंजीकृत मध्यम और बड़े उद्योग को उनके कुल टर्नओवर के एक निश्चित भाग में आर एन डी निवेश करने का सुझाव दिया है। साथ ही यह रिपोर्ट यह भी मांग करती है कि जो भी कंपनियां उसके कुल टर्नओवर, मान लीजिए किसी कंपनी का कुल टर्नओवर पच्चीस सौ करोड़ है, किसी के पच्चीस सौ है, ढाई सौ करोड़ है आसपास है, तो उसके कुल टर्नओवर के अनुपात में एक निश्चित कर ले कि आर एन डी के पार्ट में हम लोग को इतना खर्चा करना चाहिए। हालांकि सभी कंपनियां अपने एक कुल बजट का अपना आर एन डी के, के अनुपात में खर्चा करती है, पर देश हित में, देश के संदर्भ में नए इनोवेशन के क्षेत्र में आर एन डी के लिए एक अनिवार्य कॉन्सेप्ट को डेवलप करना चाहिए। देखिए ज़बरदस्ती आप लाद नहीं सकते हैं, पर आग्रह ज़रूर कर सकते हैं। जितना उसके लिए आपको ऐसा प्लेटफॉर्म क्रिएट करके सरकार को देनी होगी। और कोई आर एन डी होगा तो सरकार उसको प्रमोट करेगी, उसके लिए वैश्विक स्तर पटल पर ले जाने की बात करें, जैसा कि जापान में देखने को मिलता है। एक जापान में एक कॉन्सेप्ट है, घर के पीछे हाथा जो हम लोग बनाते हैं ना, जैसा आप लोग हाथा का संबंध रहे होंगे, जो पीछे का बैकवर्ड जो बैक, बैक बैक जो रूम होता है जहाँ पर हम लोग अपना कोई सामान ऐसा रखते हैं जहाँ पर यूजलेस ना हो, वैसे पार्ट को बैक डोर वाला जो पार्ट होता है। जापान में वहाँ पर इस स्पेस को आर एन डी के रूप में सभी घरों में यूज किया जाता है। जितने वहाँ के छोटे बच्चे बच्चे हैं जो आपको पाँच से लेकर उम्र से अधिक जो आपको सोच समझ सकते वो छोटे-छोटे आर एन डी पर लगे हुए रहते, वो बचपन से उनको सिखाया जाता है। हर घर के पीछे पिछला जो घर हाता होगा, जो स्पेस होगा, वहाँ पर आर एन डी के लिए आप लोगों को क्रिएट किया गया है, ताकि जो बच्चा पाँच साल से बढ़ना उस जिसमें बौद्धिक क्षमता का विकास हो रहा है, वो भी छोटे-छोटे स्तरों पर आर एन डी डेवलप कर सके। सोच के देखिए, चीन में भी यही कॉन्सेप्ट है, ध्यान रखिएगा। इसलिए चीन, चीन का जो प्रोडक्शन है, इन जो प्रोडक्शन का पार्ट है वो बहुत ही मजबूत है। वो बल्क में किसी वस्तु को बनाने के लिए कार्य करता है, न कि हम लोग डिमांड के अनुसार। अगर मान लीजिए पेन अगर उसे बनाना है तो बल्क में दस हज़ार यूनिट बना देगा, पर मांग उसका दस यूनिट क्यों ना हो। तो इसके लिए आर एन डी के क्षेत्र पर वो बहुत कार्य किया है कि आने वाले समय में क्या वो यूज हो होगा या नहीं होगा। इसलिए उसका जो मैन्युफैक्चरिंग पार्ट है बहुत मजबूत है। तो इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है हम सभी को। तो आपको ये भी करने की ज़रूरत है। यहाँ पर कितने ऐसे घर भारत में होंगे जो इस प्रोडक्ट इस, इस प्रकार के कॉन्सेप्ट को डेवलप कर दें। नहीं तो यहाँ के गार्जियन जो है, यहाँ पर हमारा सामाजिक आधार जो है, सामाजिक मान्यताओं के संदर्भ में जो हमारा एजुकेशन सिस्टम चल रहा है, यहाँ पर केवल नौकरी प्राप्त करना है और कुछ नहीं। अधिक से अधिक हुआ तो खेल में हम लोग जाते हैं, खेल में जाते हैं, या अधिक से अधिक हुआ तो हम इसरो जैसी कंपनी, डीआरडीओ जैसी कंपनियों में वैज्ञानिक के तौर पर जाके काम करते हैं या प्राइवेट सेक्टर में जाके काम करना चाहते हैं। पर कितने ऐसे घर हैं जो इस प्रकार के कॉन्सेप्ट को डेवलप कर रहे हैं, जो अपने बच्चों को आर एन डी के पार्ट में भेजते हैं। यह बहुत नगण्य के मात्रा में अगर सौ घर ले लिया जाए तो मुश्किल से एक घर भी ऐसा नहीं मिलेगा, या एक घर मुश्किल से मिल सकता है जो आपको इस कॉन्सेप्ट को लेकर अपने बच्चों को तैयार कर रहा है। तो भारत सरकार को भी इस दिशा में काम करने की ज़रूरत है, ऐसे संस्कृति को डेवलप करने की ज़रूरत है, इकोसिस्टम को डेवलप करने की ज़रूरत है कि बच्चे प्रारंभिक स्तर से ही आर एन डी को वरीयता दें, ताकि वो किसी न किसी रूप से पार्ट को डेवलप कर सके। यह सबसे इम्पोर्टेंट है। अब देखिए, प्रधानमंत्री आर्थिक सलाहकार परिषद की चर्चा हुई है तो उसके जरूर, और नीति आयोग की चर्चा हुई, नीति आयोग के बारे में कितनी बार आप लोगों को बताया गया है, इसमें आप लोगों को चीज़ें स्पष्ट की गई है। वो पर प्रधानमंत्री आर्थिक सलाहकार जो advisory council of prime minister जो है, economic, economic advisory council of to the prime minister, जिसे ई ए सी पी एम भी कहा जाता है, यह बहुत ही महत्वपूर्ण एडवाइजरी परिषद होता है। इसको बार-बार चर्चा में रहेगा तो इसको आप लोग बेहतर तरीके से देख लीजिएगा। आर्थिक सलाहकार परिषद एक स्वतंत्र निकाय है जिसका गठन भारत सरकार और विशेष रूप से प्रधानमंत्री को आर्थिक एवं संबंधित मुद्दों पर सलाह देना है या दिया जाता है। उनके द्वारा उच्च ख्याति प्राप्त श्रेष्ठ अर्थशास्त्रियों का एक समूह होता है, शामिल किए जाते हैं। इसमें एक अध्यक्ष और चार सदस्य होते हैं। तो ये आप लोग को प्रश्न यहाँ से PT में प्रारंभिक परीक्षा में पूछा जाता है, आर्थिक परिषद, आर्थिक सलाहकार परिषद में कुल कितने सदस्यीय समूह होता है? तो पाँच सदस्यीय होता है, जिसमें से एक अध्यक्ष होगा, चार सदस्य होगा। तो ध्यान रखिएगा, इसके सदस्यों का कार्यकाल प्रधानमंत्री के कार्यकाल के बराबर होता है, अगर या उससे पूर्व भी इनको हटाया जा सकता है, पर अमूमन देखा जाता है कि जिस प्रधानमंत्री का कार्यकाल होगा वही इसका कार्यकाल होगा। नए प्रधानमंत्री जब नियुक्त किए जाते हैं, नियुक्ति होती है उनकी निर्वाचन के बाद, लोकसभा चुनाव के निर्वाचन के बाद, तो नए आर्थिक सलाहकार का गठन किया जाता है ताकि नए चीज़ों से नए तरीके से डेवलप किया जा सके। देखिए, आमतौर पर प्रधानमंत्री शपथ ग्रहण के बाद सलाहकार समिति के सदस्यों की नियुक्ति की जाती है। यही प्रवृत्ति चला आ रहा है भारत में अभी तक। और प्रधानमंत्री द्वारा पद मुक्त होने के साथ सलाहकार समिति का पद भी त्यागपत्र दे देते हैं, अगर उनको पहले अगर नहीं हटाया जाता उनके पद से तो, तो आपको त्यागपत्र ऑटोमेटिक लोग दे देते हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री द्वारा स्वेच्छा से नियुक्त किए जाते हैं, एक टीम द्वारा नियुक्त की जाती है। ये सब कॉन्सेप्ट देखने को मिला, देखने को मिलता है। अब यहाँ मेंस मॉडल प्रश्न आप लोग जरूरी है इसका बना के दैनिक जागरण News Analysis जो ग्रुप है उसमें आप लोग शेयर कीजिएगा, वहाँ पर मैं खुद चेक करूँगा। कल एक कैंडिडेट ने किया है, बहुत बेहतरीन प्रयास उनका रहा है। धीरे धीरे देखिए आप लोगों में मोटिवेशन आएगा। और मैंने जो ग्रुप में कल बातें की थी वो किसी न किसी कारणवश ही किया था, उसको अन्यथा न लीजिएगा आप लोग। देखिए आपकी भलाई के लिए ही मैंने ये सब काम और कार्य कर रहा हूँ। हालांकि देखिए बहुत से साधन है आय कमाने के, पर मुझ, मुझ में जो ललक है किसी चीज़ की समस्या का भ्रम तोड़ने के लिए, उसके लिए मैं यह काम कर रहा हूँ। तो आप लोग भी उस स्तर पर जाके काम करने का मामला रखिए ताकि बेहतर रिजल्ट आप लोग का हो। मैं बार-बार आप लोगों को बोलता हूँ कि हिंदी भाषी रिजल्ट ना होने का सबसे बड़ा कारण यही है कि समय के साथ प्रतिबद्धता में कमी होती है। मैं यह स्पष्ट रूप से बोल रहा हूँ, समय के साथ जो समय का डिमांड है उसके अनुसार आप लोग कार्य नहीं करते हैं। कार्य करते हैं पर समय के साथ नहीं करते। अगर अभी डिमांड है, डिमांड है PT के अनुसार सारे नोट्स को कलेक्ट कर लेना। तो अभी तक आप लोग क्या कर रहे होंगे, चीज़ें आप समझ सकते हैं। मेंस के अनुसार सारे चीज़ों को कलेक्ट कर लेना। या तो देखिए अभी न्यूज़ कोई ऐसा घट जाए तो मान लीजिए अभी किसी देश पर यूक्रेन और यूक्रेन और रूस में हमला हो रहा है, युद्ध हो रहा है, तो उससे संबंधित कुछ नया न्यूज़ अपडेट हुआ है, तो आप लोग उसको रिसर्च नहीं करते, उस पर चीज़ें की नोट्स तैयार नहीं करते हैं रिसर्च करके, वो वेट करते हैं किसी ऐसे नोट्स के आने का जो आपको प्रोवाइड केवल दे दिया जाए। देखिए मैं हमेशा बोलता हूँ, रिसर्च एंड डेवलपमेंट जिस क्षेत्र में होता वो आप में भी होना चाहिए। आप लोग बेहतर तरीके से उभर कर आइएगा। विश्वास मानिए जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ वो आपके हित में है। बड़ी बड़ी कोचिंग संस्थाएँ, बड़े बड़े यूट्यूबर्स जिसकी संख्या है 1.27 करोड़ सब्सक्राइबर का भी है, वो भी इन सब चीज़ पहलुओं पर बात नहीं करता है। रीज़न उसके पीछे बहुत सी चीज़ें हैं, तो आपको इस चीज़ को समझना है। तो आप लोग इसका फ़ायदा लीजिए ताकि आने वाले समय में आप उन समस्याओं से घिरे नहीं रहें जो समस्या कुछ वर्ष पहले हम और हमारे जो टीम, हमारी जो टीम टीम ने झेली है, उस वो आपके सामने रहे नहीं रहे। आपके पास टू वे कम्युनिकेशन यहाँ किया जाता है जो बहुत रेयर आपको मिलेगा कहीं। टू वे कम्युनिकेशन, कोई समस्या और डायरेक्ट मैं उनसे बात करता हूँ, यह आपको नहीं मिलेगा। आने वाले समय में जब आप और भी जिम्मेवारियाँ बढ़ेगी तो ये सब चीज़ें कम होती जाती है, ध्यान रखिएगा कम होती जाती है। तो आप इसका लाभ जितना जल्दी हो सके ले लीजिए ताकि चीज़ें और भी स्पष्ट होते। देखिए मेंस मॉडल प्रश्न है, उसे आप लोग ज़रूर प्रैक्टिस कीजिएगा। बढ़ती अर्थव्यवस्था के आकार के अनुरूप अनुसंधान विकास से संबंधित खर्च प्रणाली को भी विकसित करना समय की मांग है। समय यह कहता है कि जिस प्रकार भारतीय अर्थव्यवस्था बढ़ रही है उस संदर्भ में क्या आर एन डी के भी खर्च सीमा बढ़नी चाहिए, उसके क्षेत्र में बढ़नी चाहिए, स्पष्ट करिए। इसमें आपकी क्या राय है, पॉजिटिव राय क्या है, नेगेटिव क्या राय है, दोनों में से क्या आप समझते हैं, समझे हैं, इसके पार्ट को स्पष्ट करने की बात कर रही है। जैसे जीडीपी ग्रोथ बढ़ रहा है, क्या आर एन डी का भी बजटीय आवंटन है वो बढ़ना चाहिए या नहीं, इसके संदर्भ में बात की जानी चाहिए। तो आप उम्मीद करता हूँ सारे टॉपिक को आप समझे होंगे। इससे जो मॉडल प्रश्न दिया गया है आप लोग उससे ज़रूर बेहतर तरीके से समझ सके होंगे। तो चीज़ें आप लोग देखिए, एक और भी न्यूज़ आप लोगों को ये सब चीज़ें की नोट्स के केस स्टडी के तौर पर यूज़ करना है। जब भ्रष्टाचार के लिए मैंने जो टॉपिक पढ़ाया था आप लोग, या ईडी का छापा हो या सीबीआई का छापा हो, तो उसके संदर्भ में जो की नोट स्टडी केस है उसे आप लोग इसे यूज़ कर सकते हैं। देखिए कोलकाता ट्रांसपोर्ट में मिली सत्रह करोड़ की नकली नग-, नकदी मिली है, नकली नहीं नकदी मिली है, रुपया पकड़ा गया है। तो किस प्रकार के कार्य और गतिविधि हो रही है, ईडी ने यह काम किया है, कार्रवाई जारी है। इसी क्रम में मोबाइल गे-, गेमिंग ऐप के माध्यम से ठगी मनी लॉन्ड्रिंग के जुड़े मामले ईडी ने शनिवार सुबह कलकत्ता में छह जगहों पर छापा मारकर सत्रह करोड़ रुपया का, सत्रह करोड़ बत्तीस लाख रुपये नकदी बरामद की, कैश बरामद किया। तो सोच सकते हैं भ्रष्टाचार, मनी लॉन्ड्रिंग कितनी बड़ी समस्या भारत की है कि इतने बड़े बड़े, इतने बड़े स्तर पर जब्त की जा रही है पैसे को। भारत एक तरफ गरीब है, गरीब की श्रेणियां जो देखने को मिलती है, बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको दो वक्त का रोटी अभी भी नहीं मिल रहा है, या जो एक उच्च मानक है जीवन जीने का स्तर का, वो उन्हें प्राप्त नहीं है। वहाँ पर किसी खास व्यक्ति विशेष के पास इतने रुपये पड़े हैं कि उसका कोई अंदाज़ा नहीं है। तो इसके लिए केस स्टडी के तौर पर आप इस एग्जाम्पल को ले सकते हैं। जैसे आंसर राइटिंग कर रहे हैं, भ्रष्टाचार या ईडी का प्रासंगिकता बताइएगा, उसमें यह सब केस स्टडी ऐड कर सकते हैं। तो आप लोग इसे ऐड जरूर कीजिएगा। देखिए एक न्यूज़ और भी बहुत ही महत्वपूर्ण है जो आपको यूपीएससी के जीएस पेपर वन और टू में आप लोगों को देखिए यूज़ हो सकता है। देखिए यहाँ पर कुछ लिखा गया उल्टा, थोड़ा सा कोई दिक्कत नहीं, कभी-कभी हो जाता है। टू एंड थ्री होगा और बीच में नहीं होना चाहिए। तो जीएस का पेपर जो टू और थ्री उसमें स्वास्थ्य और स्वास्थ्य प्रभाव है, उस टॉपिक को यह न्यूज़ कवर करता है। तो इससे रिलेटेड जो चीज़ें हैं आप लोग कवर कीजिएगा। और पीसीएस में देखिएगा ये टॉपिक कहाँ कहाँ है, किस पेपर में है, तो आप लोग उसे ऐड कर लीजिएगा, क्योंकि हर जैसे यूपीएससी, यूपीपीसीएस का सिलेबस अलग है, बीपीएससी के मेंस का सिलेबस अलग है, MPPCS के मेंस का सिलेबस अलग है, आरएस राजस्थान, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड सभी का सिलेबस अलग है। तो आप लोग इसे ज़रूर इस संदर्भ में देखिएगा। चलिए देखिए यहाँ पर एंटीबायोटिक से संबंधित दवाएं जो दी जाती है उसके संदर्भ में जो भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद है की ओर से एक एंटीबायोटिक दवाओं को लेकर एक अध्ययन में बहुत चिंताजनक तस्वीर आई है, जिसमें यह कहा गया है कि ज़्यादातर मरीजों को एंटीबायोटिक दवा जो है कार्बापेनम के नाम से के, के काम ही नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उसमें मरीजों की इस दवा के प्रति सूक्ष्म जीवाणु रोधक अर्थात एंटी माइक्रोबियल क्षमता विकसित कर ली है। और यह शक्तिशाली एंटीबायोटिक दवा किसमें दी जाती है? मुख्य रूप से आईसीयू में भर्ती जो होते हैं, निमोनिया और निमोनिया और एक सेकेंड, निमोनिया और सेप्टिसीमिया के मरीजों के लिए दिया जाता है। तो यह एंटीबायोटिक बहुत ही घातक साबित हो रहा है उन मरीजों के लिए, दवा से ज़्यादा यह जहर का वर्क कर रहा है। मैं साधारण शब्दों में बोलूँ, ऐसे कितने ही एंटीबायोटिक हैं जो इस प्रकार के काम कर रहे हैं। यहाँ लिस्ट भी दिया गया है एमिपेनम। तो इस प्रकार से आप लोग चीज़ों को कलेक्ट कीजिएगा, की नोट्स या सारे दवाओं का नाम लिख लीजिएगा, जैसे क्लेबेसिली, क्लेबेसिएला न्यूमोनिया के संदर्भ में भी जो एंटीबायोटिक यूज़ किया जाता है उसको भी इसके संदर्भ में देखने को मिल रहा है। और यह समस्या हमेशा देखने को मिलती है। जब से भारत में दवा उत्पादक के क्षेत्र में अग्रणी बन रहा है, वैसे ही इस प्रकार के एंटीबायोटिक का प्रचलन भी बढ़ा है। और एक इससे रिलेटेड आपको हाल ही में लेख भी आया था कि ड्रग्स ड्रग्स को जो ड्रग्स क्षेत्र बेलगाम हो चुका उसे नियंत्रित करने के लिए जल्द से जल्द कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी कानून लाना चाहिए, जिसमें कोरोना काल में देखिए बुखार की दवा बहुत ही प्रचलन में रही थी, जिस पर एक हज़ार से अधिक एक हज़ार करोड़ से अधिक रुपये खर्च किया गया केवल डॉक्टरों को इस दवा को इन्वायरमेंट में अर्थात दवाइयाँ प्रचलन में लाने के लिए। तो भ्रष्टाचार इस संदर्भ में देखने को मिला है। उसी टॉपिक से रिलेटेड यह भी है, वहाँ पर एंटीबायोटिक दवा की भी चर्चा की गई थी। इससे रिलेटेड सुप्रीम कोर्ट में केस भी गया है। तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट इस बार आप लोग को रहेगा। इससे प्रश्न जरूर पूछे जा सकते हैं इस वर्ष 2022 में पूछे या 2023 के मेंस में पूछे, आपको ज़रूर इस टॉपिक से पूछ सकता है। तो आप लोग इसे ज़रूर कवर कीजिएगा। चीज़ें बस नाम याद रखिएगा, कौन-कौन से एंटीबायोटिक, 2 4 5 नाम जरूर याद रखिएगा एंटीबायोटिक का, ताकि वहाँ एग्जाम में लिख सके या किसी एंटीबायोटिक के संदर्भ में ही वो पूछ दे मेंस में, तो आप लोग उसे कवर कर सके। चलिए इससे रिलेटेड कुछ की पॉइंट हो उसे देख लीजिए। अब एंटीबायोटिक और ड्रग प्रतिरोधकता क्या होता है वो आप लोग समझ लीजिए पहले। एंटीबायोटिक क्या होता है, तो यह होता है कि एंटीबायोटिक दवाएं वह होता है जो शरीर को नुकसान पहुंचाए बिना किसी शरीर के जैविक जीवों को मारने की क्षमता में सक्षम। हमारे शरीर में बहुत से सूक्ष्म जीव होते हैं, या तो यह आंतरिक भी हो सकते हैं, बाह्य भी, बाह्य रूप से भी आते हैं। तो उसको जो टारगेटेड, टारगेटेड सूक्ष्म जीव हो उसे मारने के लिए एंटीबायोटिक का उपयोग किया जाता है। यह बहुत ही उच्च स्तर का दवा होता है। यह समान जो दवा होता है, नॉर्मल दवाएं होती है, उसके विपरीत यह कार्य करती है। टारगेटेड सूक्ष्म, मान लीजिए कोई टारगेटेड जीवाणु है, ए से लेकर जेड तक जीवाणु का स्तर कोई भी हो सकता है, ए बी सी डी ले से आपको समझिए। तो मुझे एम नाम के या जेड एम नाम के या जेड नाम के एंटीबायोटिक जो सूक्ष्म जीव है उसे टारगेट करना है हमारी बीमारी के लिए। तो एम एम के लिए हम अलग एंटीबायोटिक उपयोग कर सकते हैं, जेड के लिए अलग एंटीबायोटिक। यह एंटीबायोटिक यूज़ करने से मान लीजिए ये छोटा ए है, बड़ा बी है, स्मॉल बी है, स्मॉल ए एंटीबायोटिक जाके एम कैपिटल एम एंटीबायोटिक को मारेगा। उसी प्रकार बी स्मॉल बी एंटीबायोटिक नाम से जो दवा होगा वो जाके जेड कैपिटल जेड सूक्ष्म जीव को मारेगा। तो ये टारगेटेड जो होगा हमला करने के लिए, उसका उपचार करने के लिए जो दवा का उपयोग किया जाता है, इसे ही एंटीबायोटिक कहा जाता है। छोटे से सरल शब्दों में समझा जाए, आपको जो दवा दी जाती है एक नॉर्मल दवा है, मान लीजिए एक एंटीबायोटिक का एक समूह होता है जो टारगेटेड। नॉर्मल दवा बस केवल समूह में गया, एक्स वाई जेड ए से लेकर जेड तक के सूक्ष्म समूह में, यह असर करेगा। यह असर करने के बाद हो सकता है ठीक भी हो, नहीं भी ठीक हो वो सूक्ष्म दवा, सूक्ष्म जीवाणु। पर एंटीबायोटिक देने के बाद वो ज़रूर उस पर काम करेगा और उसका निदान, उस समस्या का निदान करेगा। एंटीबायोटिक के संदर्भ में यही समझ सकते हैं आप सिंपल से शब्दों में। इसका उपयोग सर्जरी के दौरान संक्रमण से रोकने के लिए, कीमोथेरेपी के दौरान गुजर रहे कैंसर रोगियों के सुरक्षा के लिए भी किया जाता है। अब कीमोथेरेपी होता है, इसमें भी एंटीबायोटिक का यूज किया जाता है और कैंसर रोधी लोगों के लिए भी इस कैंसर के उपचार में भी एंटीबायोटिक दवाओं का, और ये हार्ड लेवल का होता है, हार्ड स्तर का होता है। इसके खाने के साइड इफ़ेक्ट बहुत से देखने पर इसके और भी हम लोग सावधानियां बरत कर इसका उपयोग कर सकते हैं, करते भी हैं। अब भारत में एंटीबायोटिक दवा दुनिया में सबसे बड़ा उपभोक्ता है। ध्यान रखिएगा, भारत में विश्व में सबसे बड़ा एंटीबायोटिक उपभोक्ता है, सबसे ज़्यादा खर्च भारत में ही एंटीबायोटिक होता है। इसलिए दवा प्रतिरोधक क्षमता जो शरीर में होती है वो कहीं ना कहीं बेअसर हो रही है और इसका अपोजिट आपको एंटीबायोटिक का अपोजिट जब हमारे सूक्ष्म जीव है उसका एंटीडोट बना लेते हैं और उसके बाद वो दवा बेअसर हो जाती है और दवा वो बेअसर होने के एवज़ में वो अधिक अधिक हार्मफुल हो जाती है हमारे शरीर के लिए और किसी और सूक्ष्म जीव को मारने लगती है। या तो वो सूक्ष्म जीव इतना मजबूत हो जाता है कि जब हम एंटीबायोटिक दवा खाते हैं तो उस पर कोई असर नहीं होता। यह ध्यान देने वाला बात है। अब एंटीबायोटिक के संदर्भ में हो गया, भारत द्वारा जो अत्यंत अत्यधिक एंटीबायोटिक उपयोग बैक्टीरिया के में एक शक्तिशाली उत्परिवर्तन पैदा कर रहा है और इससे पहले कभी नहीं देखा गया। यह आप इसके संदर्भ में समझ सकते हैं।
दो मैं इसका एग्जाम्पल दूंगा, दो ही आधार पर आप लोग समझ जाइएगा कि कैसे यह कॉन्सेप्ट डेवलप होता है। आप मच्छर के बारे में सम-, सुने होंगे, जो रात को कभी भी वक्त बेवक्त मच्छर आप लोगों को काटता है, उसकी इतने संख्या तादाद है क्यों? आप लोग सोचते होंगे इतना ऑल आउट जैसी जो कंपनियां हैं जो लिक्विड फॉर्म में देती है, इतना जो कॉयल हम लोग जलाते हैं, जो ऑल आउट का कॉयल है, जेटमैक्स का कॉयल है या किसी भी प्रकार का कॉयल है, वो हम लोग जलाते हैं, या हीट जैसे जो हीट जैसा जो स्प्रे आया है मच्छरों को मारने के लिए, इतने संसाधन होने के बावजूद भी मच्छर की संख्या में कमी क्यों नहीं हुई? इसका मूल रीज़न यही है कि मच्छरों में इस प्रकार के जो इसमें यूज़ किया जाता है, इस इन सब प्रोडक्टों में जो केमिकल, उसके संदर्भ में उसने एंटीबॉडी डेवलप कर लिया है। तो आप लोग ध्यान देते होंगे, कभी भी मान लीजिए कोई एक लिक्विड फॉर्म का एक कंपनी का ही अगर आप लगातार लगा रहे हैं दो से तीन महीने तक, देखिएगा चौथा महीना में उस कॉयल को लगाने के बाद मच्छर एक भी नहीं मरेगा, एक भी मच्छर। मान लीजिए हम ऑल आउट की ही एक लिक्विड को लगा रहे हैं अपने रूम में लगातार दो से तीन महीने, तो चौथे महीने में ऑटोमेटिक देखिएगा वो कॉयल लगाने के बाद भी मच्छर नहीं मर रहा। उसके पीछे रीज़न यही है कि वो मच्छर में इस दवा के खिलाफ एंटीबॉडी बना लिया है। तो यही होता है एंटीबॉडी के जो एंटीबायोटिक के संदर्भ में भी कि लगातार हम उसका सेवन अधिक करने लगते हैं तो शरीर में जो सूक्ष्म जीव है उसका एंटीबॉडी बना लेता है। तो, तो इसके निजात के लिए क्या करना चाहिए? तो इसके निजात के लिए ये करना चाहिए कि एक वर्ष ऑल आउट का एक बार एक महीने में एक ऑल आउट का लगाइए, तो एक में दूसरे ब्रांड का, एक में तीसरे ब्रांड का लगाइए, अल्टरनेट करते रहिए, अलग अलग ब्रांड का यूज़ कीजिए, जिससे मच्छरों में एंटीबॉडी निर्माण नहीं हो और मच्छर का जो निदान हो वो किया जा सके। आप इसको एग्जाम्पल आप किस स्टडी के तौर पे यूज कर सकते हैं, आप आज ही से ट्राई करिएगा। और आप लोग ये महसूस करते होंगे कंपनियों का कॉयल लगाने के बावजूद कुछ देर के लिए मच्छर भागता है, फिर आके आपके आसपास वो घूमने लगता है, कान के पास, शरीर के आसपास आवाज़ करने लगता है। कारण उसका पीछे यही है कि एंटीबॉडी वो बना लेता है। तो एंटीबायोटिक के संदर्भ में भी यही चीज़ देखने को मिलता है। तो सर चाहिए क्या कि एंटीबायोटिक के सिम्टम को जो उसका है उसको चेंज कर उपयोग करने की ज़रूरत है। एक ही एंटीबायोटिक को बार-बार अगर उपयोग किया जाता है तो वही सूक्ष्म जीवों में एंटीबॉडी उसका बना लेता है, एंटीडोट बना लेता है, जिसके आधार पर वो कारगर नहीं होता है। तो दवा प्रतिरोधक क्षमता क्या है यह आप लोग जानिए। दवा प्रतिरोध तब होता है जब मनुष्य, जानवर और पौधों के उपचार में एंटीबायोटिक दवा का अत्यधिक उपयोग किया जाता है। तो मैंने अभी जो एग्जाम्पल बताया, लगातार अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो एक समय के बाद ऐसा आएगा कि वो शरीर में जो सूक्ष्म जीव है वो मच्छर का सूक्ष्म से मच्छरों के निर्माण में उसके सूक्ष्म जीवों का निर्माण के निर्माण।
सूक्ष्म जीवों से ही निर्माण हुआ है, तो उसके शरीर में उस प्रोडक्ट के खिलाफ एंटीबॉडी बना लेगा और वो कहीं ना कहीं दवा प्रतिरोधक डेवलप कर लेगा और वो बेअसर हो जाएगा। वो दवा वो दवा मच्छर का कॉइल हो या तो एंटीबायोटिक कोई दवा हो, तो यह भी आप समझिएगा। जब एक नया एंटीबायोटिक पेश किया जाता है तो इससे बड़े बहुत अच्छे यहाँ तक जीवन रक्षक परिणाम हो सकते हैं, लेकिन कुछ समय समय के लिए आपको उसके बाद बैक्टीरिया बैक्टीरिया अनुकूल हो जाते हैं और धीरे धीरे एंटीबायोटिक्स कम प्रभावी हो जाती है। तो क्या मैंने अभी आपको बताया, यही एक फॉर्मेट है जिस पर आपको समझ सकते हैं कि लगातार अगर ऐसी एक ही ब्रांड का आप यूज़ कीजिएगा तो उसके बाद शरीर में उसका अपोजिट क्रिएट हो जाता है, जिसके आधार पर आपको वो काम ही नहीं करेगा और वो बाद में आपके ही लिए हार्मफुल हो जाएगा। आप कुछ समय बाद वो कॉइल जलाते हैं तो मच्छर तो नहीं मरेगा, पर उसके उससे आपके श्वास के संबंधित बीमारियां उत्पन्न हो जाए, फेफड़ों से संबंधित बीमारियां हो जाएगी, या तो आप उस प्रकार के सप्रेशन से गुजरेंगे जो आम सामान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। तो ये चीज़ें समझने की ज़रूरत है। तो आप लोग आज से ही यह कोशिश कीजिएगा, घर में अगर कॉइल जला रहे हैं तो अलग अलग ब्रांड का उपयोग कीजिएगा। हर महीने कॉइल एक ख़त्म होगा तो अगले महीने दूसरा ब्रांड का लाइएगा, तो दूसरे महीने अलग ब्रांड का, अगले महीने फिर अलग ब्रांड, फिर वो रिपीट आप कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो ब्रांड अवेलेबल है, अलग हर तरीके का ब्रांड अवेलेबल है। और सभी में देखिए, आप ये चीज़ कान में डाल लीजिए, लगभग सभी में एक ही सामान के ब्रांड की कैपेसिटी डाली डाली रहती है, कॉन्सेप्ट डाला रहता है। बस आपको असर ये लगता है कि जिस महीने में अलग ब्रांड आप यूज़ कर लेते हैं उस समय मच्छर की संख्या अधिक मरेगी, तो जिसके आधार पर आप लोग इसका उपयोग करते हैं। तो इसी प्रकार एंटीबायोटिक में भी होता है। डॉक्टरों जब भी आप जाते हैं, अगर आपके प्रिस्क्रिप्शन में, आपके दवा में एक ही ब्रांड के दवाओं का उपयोग बार बार हो रहा है, एक ही ब्रांड की दवा आपको बार बार दी जा रही है, तो डॉक्टर से आग्रह कीजिए कि एंटीबायोटिक आप अलग ब्रांड का यूज़ करवाइए, तो आपका जो जिस संदर्भ में वो एंटीबायोटिक दी जा रही है वो आपका का बेहतर बेनिफिट मिलेगा। नहीं तो डॉक्टर से सवाल करना सीखिए कि सर एंटीबायोटिक अधिक उपयोग देने से भी इशू होता है। तो इसके संदर्भ में देखिए, यहाँ पर डर का बहुत बिजनेस है। मैंने अपने पर्सनल, मैं क्योंकि मेडिकल क्षेत्र से बिलोंग करता हूँ तो मैं इसे बेहतर तरीके से समझता हूँ कि डर का खेल खेला जाता है मरीजों के साथ। तो यहाँ अनपढ़ जो नागरिक है उनकी तो बात छोड़ दी जाने छोड़ दीजिए, वो तो उनको कुछ समझ ही नहीं आता है कि दवा लिस्ट में क्या लिखा हुआ है। दवा दिया जाता है, वो लिस्ट के अनुसार उसे मिल जाता है और समय के साथ वो खाते हैं। यहाँ पढ़े लिखे लोग भी इसके जाल में फंस जाते हैं। तो ये एक समस्या है सभी लोगों के साथ। तो आप सवाल ज़रूर कीजिए, सवाल करने से होगा आप चीज़ सही चीज़ खरीद सकिएगा और सामने वाला सोचेगा यह जागरूक है। सीधा सवाल कीजिए, एंटीबायोटिक, अधिक एंटीबायोटिक लगातार आप दे रहे हैं, इससे हर पर सवाल कर दीजिए, वो अपना जो चीज़ें हैं तुरंत मॉडरेट कर लेगा। अब विश्व में एंटीबायोटिक प्रतिरोध प्रसार संक्रमण से लड़ने के लिए दशकों से प्रगति कमज़ोर कर रहा है। यह देखिए प्रगति तो कर रहा है, पर इसके संदर्भ में कुछ चीज़ें जो होनी चाहिए नहीं हो पा रही, पर कुछ पहल की गई है वो ध्यान देने वाली। वैश्विक पहल क्या-क्या की गई है यह आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए। विश्व रोगाणुरोधी जागरूकता सप्ताह मनाया जाता है, जिसे वाव कहा जाता है, डब्ल्यू डबल ए डब्ल्यू वाव कहा जाता है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, विश्व, विश्व रोगाणुरोधी जागरूकता सप्ताह वर्ष 2015 से यह सालाना आयोजित किया जाता है, वार्षिक रूप से आयोजित किया जाता है। वैश्विक अभियान है जिसका उद्देश्य विश्व में रोगाणुरोधी प्रतिरोध के बारे में जागरूकता बढ़ाना, दवा प्रतिरोधी संक्रमण एवं विकास के प्रसार को धी-, धीरा करना और आम जनता के स्वास्थ्य जो कार्यक्रम कार्यकर्ता है और नीति निर्माता के लिए सर्वोत्तम उपायों को प्रोत्साहित करना। और दूसरा है वैश्विक रोगाणुरोधी प्रतिरोध के उपयोग, उपयोग निगरानी प्रणाली ग्लास, याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ग्लास, ग्लास कॉन्सेप्ट क्या है तो आपसे यहाँ से प्रश्न पूछ सकता है। वर्ष 2015 में ही डब्ल्यू एच ओ के द्वारा यह ज्ञान अंतराल के समा-, समाप्त करने के लिए सभी स्तरों पर रणनीतिक रूप से लागू किया गया ग्लास को लाया गया था। ग्लास की कल्पना मनुष्य के ए, ए, ए एम आर जो निगरानी की जाती है, आप लोग नाम सुनते होंगे ए, ए एम, ए एम आर निगरानी, रोगाणु की दवा का उपयोग निगरानी श्रृंखला, खाद्य श्रृंखला और पर्यावरण एम आर डेटा प्रणाली के लिए की गई है। तो ये उस कॉन्सेप्ट को डेवलप करती है जहां से दवाओं के अधिकतम प्रचलन को बढ़ावा दिया जाता है। तो ग्लास एक बहुत ही महत्वपूर्ण का-, कार्य कर रही इस संदर्भ में। भारत की पहल क्या है ये भी आप लोग दे-, देखिएगा। ए एम आर नियंत्रण और राष्ट्रीय कार्यक्रम इसमें वर्ष 2012 में शुरू किया गया। इस कार्यक्रम के तहत राज्यों के मेडिकल कॉलेज और प्रयोगशालाओं की स्थापना करके ए एम आर निगरानी नेटवर्क को मजबूत किया गया है। यह ए एम आर का पर राष्ट्रीय कार्य योजना क्या है, यह स्वास्थ्य दृष्टिकोण पर केंद्रित किया गया है और अप्रैल 2017 से विभिन्न हितधारकों, मंत्रालयों और विभागों को शामिल करने का उद्देश्य किया गया और सर्विलांस डेवलप किया गया और रिसर्च नेटवर्क भी किया गया A M R S N को, और वर्ष 2013 में इसे लॉन्च किया गया ताकि देश में दवा प्रतिरोधी संक्रमणों के सबूतों और प्रवृत्तियों के तथा पैटर्नों का अनुसरण किया जा सके और इस पर कार्य और दिशा किया जा सके। साथ ही एम आर अनुसंधान और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग डेवलप किया गया, मंच डेवलप किया गया। इसके तहत जो आई सी एम आर है, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद ने ए एम आर चिकित्सा अनुसंधान को मजबूत करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से नई दवाओं को विकसित करने की पहल की गई है। तो नए नए दवाओं को डेवलप करने के लिए बात की गई है, इसके लिए एम आर चिकित्सा अनुसंधान के साथ टाई अप कर रहा है, काम कर रहा है। एंटीबायोटिक प्रबंधन कार्यक्रम भी भारत चलाता है, जिसमें आई आई सी एम आर के अस्पताल ने अस्पतालों वार्डों में आई सी यू में एंटीबायोटिक दवा के दुरुपयोग एवं अति प्रयोग को नियंत्रित करने के लिए भारत में एक पायलट परियोजना एंटीबायोटिक स्वीप स्वीडरशिप कार्यक्रम लाया था। ए एम एस पी याद रखिएगा, यह बहुत ही महत्वपूर्ण योजना था। यह एंटीबायोटिक प्रबंधन कार्यक्रम सभी वार्ड जो थे, आई सी यू थे, उसमें वहाँ पर जो वो दुरुपयोग किया था एंटीबायोटिक का डॉक्टरों के द्वारा अत्यधिक प्रयोग किया, उसके लिए एक एंटीबायोटिक स्वीडरशिप लाया गया, कार्यक्रम लाया गया था। ये सब एंटीबायोटिक के संदर्भ में काम किया गया। अब देखिए चर्चा में आई सी एम आर है तो उसे आप लोग जरूर याद रखिएगा। इसकी स्थापना वर्ष 1911 में भारत सरकार, जो ब्रिटिश सरकार थी उस समय अनु भारतीय अनुसंधान निधि संघ के रूप में स्थापना की गई थी, जिसका उद्देश्य क्या था, देश में भारत, ब्रिटिश भारत में चिकित्सा अनुसंधान को प्रायोजित और समन्वित करना। तो इसकी स्थापना वर्ष 1911 में की और विश्व की सबसे पुरानी स्वास्थ्य संस्थाओं में से एक इसे गिना जाता है। तो यह भी एक महत्वपूर्ण पक्ष है। और स्वतंत्रता के बाद संगठन के गतिविधियों कई बदलाव किए गए और वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में इसे Indian Council of Medical Research अर्थात आई सी एम आर के रूप में तैयार किया गया, जाना गया। तब से हम लोग इसे आई सी एम आर के रूप में जानते हैं। और यह काम क्या करता है, निर्माण अनुसंधान के निर्माण, चिकित्सा अनुसंधान का निर्माण करेगा, समन्वय करेगा, संवर्धन के लिए भारत के सर्वोच्च निकाय संस्था है। तो आप लोग इसके बेसिक पार्ट को भी समझ गए होंगे। इसका करंट जो इशू है, रिपोर्ट क्या है, विश्व में सभी चीज़ें क्या है, पर इससे संबंधित चीज़ें, और मैं जो आप लोगों को डाटा केस स्टडी बताए उसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगर एंटीबायोटिक के संदर्भ में बात की जाए तो आप इसका एग्जाम्पल, मच्छर वाला एग्जाम्पल जरूर दीजिएगा, ताकि लो जो एग्जामिनर जो आपका कॉपी चेक करे वो बेहतर से कोऑर्डिनेट कर सके सरल भाषाओं में। तो उम्मीद करता हूँ आप चीज़ों को समझ सके होंगे। अगर कोई इशू होगा तो टेलीग्राम चैनल पर आप लोग ज़रूर शेयर कर सकते हैं या कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं कि क्या समस्या हो रही है। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है, ऐसे सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों को भी करना चाहिए और आने वाले जो प्रधानमंत्री उनको भी ऐसे ही कार्य गतिविधि करना चाहिए। कारण क्या है, देखिए मोदी जो प्रधानमंत्री हमारे हैं को मिले 1200 से अधिक उपहारों की नीलामी करेंगे। ये अपने सीएम कार्यकाल, जब गुजरात के सीएम थे उस समय से ही यह कार्य कर रहे हैं। यह बहुत ही किसी देश के प्रधानमंत्री के लिए बहुत ही उम्दा कदम होता है। यह कॉन्सेप्ट यूरोपियन कंट्रियों में बहुत बेहतर तरीके से है, क्योंकि जो प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति को जो उपहार मिला मिलता है विदेशी दौरों में या राज्य के दौरों पर, तो उसको, उसके मूल्य को बेवजह समाप्त नहीं करना, किसी भी वस्तु चीज़ का वो एसेट के रूप में उपयोग करना एक बेहतरीन, उम, आपको डिसीज़न होता है, उसका बेहतरीन उपयोग किया जा सके। इससे बहुत से वित्त का प्रबंधन किया जा सकता है। जैसा कि आपको बताया गया था, एक वीडियो में मैंने कहीं सुना था कि इनको सीएम के दौरान जो, जो उपहार मिले थे उसकी कुल लागत 100 करोड़ के आसपास जब उनका नीलाम किया गया था, जब सीएम से प्रधानमंत्री जब बन रहे थे, अपने उस कार्यकाल जब सीएम थे गुजरात के, उस समय 100 करोड़ से अधिक की संपत्ति अर्जित की इस नीलामी से, और उसको जन कल्याण जैसे बच्चों, बच्चों का जो संगठन होता उसके लिए उपयोग किया गया था। कोई व्यक्ति विशेष सार्वजनिक पद पर बैठकर राज्य के लिए एसेट कैसे क्रिएट किया जा सकता, कर सकता है, उनको इससे सीखना चाहिए। यहाँ किसी प्रकार का राजनीतिक मंशा नहीं होनी चाहिए। कोई भी व्यक्ति, वो प्रशासनिक व्यक्ति भी हो सकता है, राजनीतिक व्यक्ति भी हो सकता है, हम और आप कोई भी हो सकते हैं, उनको इस थ्योरी को समझने की ज़रूरत है। अगर आपसे कहीं प्रश्न पूछे कि किसी भी मूल्य का एसेट के रूप में उपयोग कैसे किया जा सकता है, तो आप इसका एग्जाम्पल दे सकते हैं। गिफ्ट में जो चीज़ें दी जा रही है उसको हम लोग नीलाम कर सकते हैं, और अमेरिकी जैसे कंट्रियों में यह बहुत ही उम्दा इसका उदाहरण देखने को मिलता है, क्योंकि वहाँ वस्तुओं का नीलाम किया जाता है। आप लोग सोचते होंगे जैसे कैसे कि आप इस संदर्भ में समझ सकते हैं, चार्ली चैपलिन का जो, जो बहुत से ऐसे उपहार है, या माइकल जैक्सन के बहुत से ऐसे सामग्री है जिनके नीलाम किया गया, जिससे सरकार ने एसेट क्रिएट किया और उसे कहीं ना कहीं सा-, जो सार्वजनिक सेवाएं हैं वहाँ पर उसकी उपलब्धता सुनिश्चित की। तो भारत में भी ऐसे अगर कार्य किए जाए, भारत के बारे ऐसी पौराणिक स्थिति, पौराणिक चीज़ें हैं, लोगों से जुड़ी यादें हैं, जैसे मान लीजिए हमारे क्रिकेट में सचिन तेंदुलकर हैं, महिला क्रिकेट में मिताली राज हैं, हॉकी में बहुत से प्लेयर ऐसे हैं जिसमें प्रेमचंद्र का नाम सब सर्वोपरि आता है। उसी प्रकार जो और भी क्षेत्र हैं, जैसे, आ, शिक्षा क्षेत्र में हो या, या तो अंतरिक्ष क्षेत्र में है, या तो फिर आपको सेना क्षेत्र, सैन्य सैन्य अभिकरण के रूप में हो, उसकी जो एसेट है उसका हम लोग उपयोग कर सकते हैं। बहुत से ऐसे राजनेता हैं, जो पुराने राजनेता जो आज़ादी के दौरान रहे हैं, उनके चीज़ों को हम नीलाम करके, क्योंकि इससे लोग होता है क्या, उसे खरीदने के लिए अच्छी बोली लगाते हैं, इससे राज्य के लिए एसेट संग्रह किया जा सकता और सार्वजनिक कार्यों में लाया। अब यहाँ पर लोग बोलेंगे क्या राज्य और देश के पास पैसे की कमी होगी जो ऐसा काम करेगा? ऐसा इसलिए नहीं किया जाता कि देश और राज्य के पास पैसे की कमी है, यह इसलिए किया जाता है कि लोग इससे कनेक्ट हो सके और जो नीलाम, जो चीज़ें बेवजह पड़ी रहती है उसका आर्थिक मूल्य निकालकर लोगों को उससे जोड़ा जा सके, हमारा इतिहास क्या है, हम किस संदर्भ। अब देखिए यहाँ पर सौ रुपये से लेकर दस दस लाख रुपये का बेसिक कीमत रखा गया इन, इन मूल्यों का। समझ सकते हैं कोई ऐसा मूल्य, ऐसा भी वस्तु होता है जिसकी कीमत सौ करोड़ भी हो सकती है, जैसे यूरोपियन कंट्री में देखने को मिला है। माइकल जैक्सन का जूता आपको इससे अधिक कीमत में बिका है। तो यह व्यक्ति विशेष निजी क्षेत्र के जो लोग हैं इसे खरीदेंगे, जो इससे जो इनके फैन होते हैं वो खरीदेंगे। इसमें देखिए आपको पैरा ओलंपिक के स्वर्ण विजेता जो है मनीष नरवाल, उनका हस्ताक्षर युक्त टी शर्ट गिफ्ट किया गया था इनको, तो उनको उनका कीमत दस लाख रखा गया है। देखिए एक टी शर्ट को और उस पर हस्ताक्षर किए गए व्यक्ति, तो उस व्यक्ति का नाम होगा, प्रतिष्ठा बढ़ेगी और लोगों में ललक होगी होगी कि चीज़ें क्या हैं, उसके संदर्भ में जो संग्रह करते हैं समूह, उसको भी इसके संदर्भ में चीज़ें समझ सकेंगे। तो देखिए यहाँ पर आपसे यह कहीं प्रश्न तो नहीं पूछेगा, पर आपको यह कॉन्सेप्ट डेवलप करना है एक प्रशासनिक तौर पर। आप भी किसी क्षेत्र विशेष में नियुक्ति होता है तो आप इस प्रकार के काम कर सकते हैं ताकि लोग, जनता प्रशासन से कनेक्ट हो। या तो इंटरव्यू में इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाए तो आप इस प्रकार के एग्जाम्पल दे सके ताकि समय के साथ चीज़ों को स्पष्ट किया जा सके। डिमांड क्या है, सप्लाई क्या है, जो मैं बात बोलता हूँ कि डिमांड इसकी क्या है, सप्लाई किस रूप से की जा रही है, इसका स्पष्टता होनी चाहिए। तो यही टॉपिक कवर करता है इसे, तो आप लोग इसे ज़रूर समझिएगा और चीज़ों को उसी संदर्भ में समझिएगा जो आपके एस्पिरेंट के तौर पर है। देखिए यहाँ पीटी ओरिएंट दो न्यूज़ है। एक तो थल सेना प्रमुख पर्वत प्रहार का किया परीक्षा, परीक्षण किया, निरीक्षण किया गया पर्वत प्रहार का, और दूसरा किबिथू जो अरुणाचल प्रदेश का एक सैन्य शिविर है उसे देश के पहले chief of staff, defence staff जो थे, सीडीएस थे, जो दिवंगत हो गए, जो गत वर्ष उनकी जो हेलीकॉप्टर दुर्घटना हुई थी उसमें उनके नाम पर जनरल बिपिन रावत सैन्य गैरिसन के नाम से यह किबिथू सैन्य शिविर का नामकरण किया गया है। तो यह भी पीटी ओरिएंट है, तो आप लोगों को प्रश्न किया जा सकता है, तो आप लोग इसे जरूर याद रखिएगा। और यह कहाँ है? चीन के साथ वास्तविक नियंत्रण रेखा जो एल एल ए सी है उसमें लोहित घाटी के पहाड़ियों के इलाके में किबिथू भारत का सब सबसे पूर्वी सैन्य आपको शिविर है। तो अरुणाचल प्रदेश ऐसे है, जो भारत का नक्शा है उसके संदर्भ में समझते हैं हम लोग। तो ये जो भारत है तो इसका जो आपको सबसे पूर्वी क्षेत्र जो सैन्य शिविर है यही है किबिथू। तो आपको यहाँ से प्रश्न पीटी में जरूर देखने को मिल सकता है। किबिथू जो सैन्य सैन्य जो है पूर्वी क्षेत्र किस जिले किस राज्य में है, आपको यह प्रश्न पूछ सकता है। यहाँ तक कि जिला घाटी भी पूछ सकता है, तो आप इसे जरूर याद रखिएगा। यहाँ पर जस्ट अपोजिट चीन की पीपुल्स आर्मी लिबरेशन जो आर्मी का पोस्ट ठीक अपोजिट है, इसके अपोजिट में, तो इसलिए महत्वपूर्ण भी हो जाता है। तो आप लोग यहाँ से प्रश्न दो पीटी ओरिएंट प्रश्न पीसीएस और यूपीएससी के संदर्भ में पूछा जा सकता है, जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम है वहाँ भी पूछा जा सकता है, तो आप लोग इसे जरूर कवर कीजिएगा।
चलिए अब बहुत हो गया बातें, और भी हम लोग आगे बढ़ने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी दबाएं। आप लोग अपने मित्रों के साथ जितने भी हमारे सब्सक्राइबर हैं, कोर सब्सक्राइबर हैं, वो चैनल को ज़रूर 10 से 10 लोगों तक अपने फ्रेंड सर्किल में शेयर करते हैं, संख्या में जल्द से जल्द वृद्धि होगी। और जी, जो चीज़ें हम लोग जो कॉन्सेप्ट लेकर आए हैं, जो चीज़ पर हम लोग चर्चा करते हैं बार बार, वो और भी बेहतर तरीके से आप लोगों के सामने ला सके। और उसके लिए एक प्लेटफॉर्म होना बहुत ज़रूरी है, संख्या बहुत जो होना ज़रूरी है और इसमें हमारा प्रयास जारी रहेगा। आप लोग प्रयास जारी रखिए ताकि अभी आप लोग हेल्प कीजिएगा। आने वाले समय में आप लोग को इसका आउटपुट बहुत बेहतर मिलने वाला है। हमारी टीम चर्चा लगातार कर रही है, कम से कम कम से कम मूल्य पर अधिक से अधिक आप लोगों को सेवाएं दी जाए। आप लोग मान के चलिए यूपीएससी और पीसीएस का जो फ़ी है उसमें बहुत ही बेहतर तरीके से संशोधित किया जाएगा और इंडिया में सबसे लो प्राइस में आप लोगों को यह सेवाएं प्रोवाइड कराई जाएगी। इसलिए नहीं कि मैं टीम मेरी छोटी है या यूट्यूब पर मेरी संख्या कम है, इसलिए आने वाले समय में मैं कोशिश करूंगा आने वाले कुछ दो साल, पाँच साल, दस साल के बाद जितने भी यूपीएससी हो, पीसीएस के एस्पिरेंट हो, उनको मुफ्त तैयारी कराया जाए। उसके लिए पहले प्लेटफॉर्म क्रिएट किया जाता है, तो पहले कुछ न्यूनतम फी लिया जाएगा। अभी ही मेरे द्वारा आपको बहुत से न्यूनतम फी लिया जाए, जैसे आप 2000 टेस्ट आप लोगों को केवल 399 में प्रोवाइड कराया जाता है। 10,000 का जो एमसीक्यू सीरीज चल रहा वो मात्र आप लोगों को 499 में प्रोवाइड कराया जा रहा। तो यह बहुत ही आपको लो फी प्राइस होता है, एक पैसे से भी कम, इससे सस्ता तो कुछ नहीं हो सकता, आप लोग समझ सकते हैं। तो चीज़ें धीरे धीरे हम लोग और भी बेहतर चीज़ें लेकर आएंगे, तो आप लोग इसे ज़रूर समझिएगा। तो कोऑपरेट अभी कीजिए और ताकि आगे का भविष्य निर्धारण कर सके। देखिए एक न्यूज़ है, आर्टिकल के संदर्भ में इसे समझ सकते हैं। आर्थिक, आर्थिकी को सशक्त करने के लिए आत्मनिर्भर होते शहर गांव, इसके संदर्भ में केस स्टडी दिया गया है, तो आप लोग इसे जरूर एक बार कवर कर लीजिए, नज़र रख लीजिएगा। इससे पहले मैंने कितनी बार इस सबसे संबंधित चर्चा किया हूँ, पर फिर भी नए अपडेट होंगे, मैंने इसे अभी पढ़ा नहीं है, पर एक बार नज़र जरूर डाल लीजिएगा ताकि आप लोग इस चीज़ों को समझ सकें। इसको डाटा इंटरप्रेट के रूप में यूज़ कर सकते हैं। देखिए आपको यह मानसिक पराधीनता से मुक्त मुक्ति का मार्ग जो अमृतकाल मनाया जा रहा है और कर्तव्य पथ जो लाया गया है उसके संदर्भ में जो यह टॉपिक आप लोग को एससी और भारतीय विरासत की स्वर्णिम इतिहास के संदर्भ का जो टॉपिक है जी एस वन का पेपर जो है उसमें आपको यह टॉपिक कवर कर सकता है, तो आप लोग इसे ज़रूर इस आर्टिकल को देखिएगा, जिसमें बताया गया है कि हाल ही में जो राजपथ में जो घटनाएं घटी है, कर्तव्य पथ जो बनाया गया राजपथ को कर्तव्य पथ के रूप में, I N S Vikrant का जो लोगो ध्वज नौसेना ध्वज चेंज किया गया, उसके संदर्भ में हमारा जो मानसिकता है, औपनिवेशिक मानसिकता को, गुलामी की जो मानसिकता उसको कहीं ना कहीं तोड़ने का प्रयास किया गया है। और साथ ही साथ गौरवमयी इतिहास और सांस्कृतिक समृद्धि के परिपूर्ण भारत के स्वदेशी दृष्टिकोण को बढ़ावा देने का प्रयास किया जा रहा है। तो यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण कदम है विरासत को समझने के लिए, गौरवमय इतिहास को। और देखिए इसके एग्जाम्पल के तौर पर लेखक ने यह भी कहा कि अरब, तुर्क, अफगानों की अधीनता से उत्पन्न मानसिक विकार भी उतना ही उतना ही महत्व रखते हैं जहां एक और भारतीय मानस पर अंग्रेजी या व्यापक रूप से पश्चिम का अत्यधिक प्रभाव दिखता है। वहीं दूसरी ओर एक बड़ा वर्ग पाक कला से लेकर हिंदू त्योहारों तक को मुगलों की सौगात सिद्ध करने में लगा हुआ है। जो यह अतिशयोक्ति है उस पर भी चर्चा कर, करते हैं लेखक, और ये बात कहते हैं कि जो भ्रम हम लोग पाले हुए हैं अंग्रेजी के संदर्भ में कि अंग्रेजी अगर आती है तो हम एक सभ्य नागरिक होंगे, सभ्य व्यक्ति होंगे, हमें जॉब ज़्यादा मिल सकता है। एक पक्ष हो सकता है पर यह बहुपक्षीय नहीं है, क्योंकि यूरोप में एक आप लोग को डाटा मैंने हाल ही में दिया था जिसमें यूरोप में अंग्रेजी की स्थिति क्या है, वहाँ पर मातृभाषा के संदर्भ में सारी नौकरियों को डेवलप किया गया है। तो सरकार को भी ऐसे कार्य करने चाहिए। वस्तुतः संविधान में अंग्रेजी की मान्यता दस वर्षों तक रखने के लिए ऐसा उपबंध किया गया था, उसके बाद इसे समाप्त करने की मंशा रखी गई थी, पर लगातार इसे बढ़ाकर अब वर्तमान तक जारी रखा गया। तो यह भी एक चीज़ें समझने की ज़रूरत है आप लोगों को कि अगर हमें विकसित बनना है तो आपको अपनी मातृभाषा के संदर्भ में ज्ञान को अर्जित करना होगा, क्योंकि यह अस्थायी होता है और राष्ट्र निर्माण में यह कहीं ना कहीं राष्ट्र राष्ट्र भावना को डेवलप करने के लिए कहीं ना कहीं यह ज़रूरी है। और मातृभाषा त्रुटि रहित रहती है, ध्यान रखिएगा, त्रुटि रहित भाषा होती है। और यह जो अंग्रेजी है बहुत त्रुटिपूर्ण से एक ही शब्द के दो दो मतलब निकलते हैं, और एक ही शब्द के दो दो, एक ही मान लीजिए कोई शब्द है उसके दो दो मीनिंग भी होते हैं। तो आप लोग ये सब चीज़ों को समझ लीजिएगा। मान लीजिए नो के एन ओ डब्ल्यू, नो का मतलब होता है नहीं जानना, इसको नौ पढ़ना चाहिए, कनाव पढ़ना चाहिए, या कोई नहीं, आप साइलेंट कॉन्सेप्ट ला के दे दिया है। तो यह कहीं ना कहीं आपको भाषा के संदर्भ में आपको कमज़ोर करता है, यह लेख बताना चाहता है। इस पर बहुत अलग विषय चर्चा है। साथ ही साथ खान पान के संदर्भ में भी चर्चा किया गया, गौरवशाली इतिहास, इतिहास लेखन के संदर्भ में बात की गई है। तो ये सब चीज़ें आप लोग ज़रूर देखिएगा, आपको यह ऐसे के संदर्भ में बात पूछ सकता है। और देखिए बात और भी की गई है, 2001 में ही अटल बिहारी जो वाजपेयी जी की सरकार थी उसने सेंट जॉर्ज क्रॉस को नौसेना ध्वज से हटाया था, लेकिन 2004 में जो कांग्रेस की सरकार थी उन्होंने पुनः वापस बहाल कर दिया। वर्तमान में भी आप लोगों को सरकार जो है इसे पुनः समाप्त करते हुए नए ध्वज जो है नौसेना को उसको लागू किया है। तो यह भी पहले से भी पूर्ववर्ती चीज़ों को शामिल कर रहा है। तो राष्ट्र, राष्ट्र के जो औपनिवेशिक सोच को समाप्त करना चाहती है वर्तमान सरकार, ये बहुत ही हद तक सही भी है। हम औपनिवेशिक गुलामता के शिकार हैं, अभी भी देखते होंगे गरीबी अमीरी के बीच के खाई के खाई तो है आर्थिक रूप से, पर वैचारिक रूप से भी खाई है। उसका मूल कारण यही है। जाति धर्म इत्यादि समस्याएं भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। कारण इसके पीछे यही है, औपनिवेशिक वैचारिक का हावी होना। साथ ही साथ आप इन सब चीज़ों को आप समझ सकते हैं। अब साथ ही एक सूचकांक की लोगों ने चर्चा की है जो आता है बार बार सूचकांक, जैसे ब्लूमबर्ग सूचकांक, न्यूयॉर्क टाइम्स सूचकांक, वाशिंगटन पोस्ट के माध्यम से साधने का चाल चल राजनीति। जैसे हाल ही में दिल्ली सरकार के द्वारा टाइम्स पत्रिका का उदाहरण देकर हमारे राजनीति को संदर्भित किया गया, तो आप, आप उसका एग्जाम्पल ले सकते हैं, बेहतर तरीके से ले सकते हैं। पर आप क्या मानक अब तय करना चाहते हैं किसी विदेशी पत्रिका के आधार पर अपने विकास के मानक को, या राज्य के संदर्भित में राजनीतिक दूरदर्शिता को संदर्भित करना चाहते हैं? अगर कोई पत्रिका किसी संदर्भ में कोई बातें की जाती है तो क्या उसको ही मानक माना जाए अपने राजनीतिक विकास और लोकतांत्रिक विकास का? यह प्रश्न औपनिवेश, औपनिवेशिक सोच को दर्शाता है। तो इसके संदर्भ में लेखक ने बात की। इसके संदर्भ में आप यह चीज़ समझिएगा। बीबीसी आप लोग न्यूज़ बहुत सुनते होंगे, देखते होंगे, ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग चैनल को जरूर सुनते होंगे। आप उसके 10 न्यूज़ को उठाइएगा, 10 में से 8 न्यूज़ ऐसे होंगे जो भारत के संदर्भ में नेगेटिव बातें लिखता है या बोलता है। और पाकिस्तान के संदर्भ में 8 न्यूज़ को ऐसे, 10 न्यूज़ को ऐसे उठाइएगा जो आपको लगता है कि पाकिस्तान के संदर्भ में कुछ बातें की गई है, तो उसमें 8 बातें ऐसी होंगी जो भारत विरोधी बातें होंगी। अब देखिए उसके लिए तर्क वो अलग-अलग तरीके से पेश कर सकता है, पर यहाँ पर चीज़ें समझने की दौर है कि वैश्विक पटल पर भारत को नेगेटिव सेंसेस में बीबीसी यूज़ करना चाहता, पाकिस्तान को पॉजिटिव संदर्भ में। पर किसी से भी छुपा हुआ नहीं है कि पाकिस्तानी हित किस रूप से कार्य कर रहा है वैश्विक संदर्भ में और भारत किस संदर्भ में वैश्विक पटल पर काम कर रहा है। फिर भी कोई विदेशी पत्रिका प्रकाशन आपको इस प्रकार के मनोदशा के संदर्भ में आपको यहाँ पर समझाया जाता है। जैसे आप लोग यहाँ पर अल्पसंख्यक, भारत में अल्पसंख्यक के संदर्भ में समझ सकते हैं। यहाँ अल्पसंख्यक है, मुस्लिम है, जैन है, बौद्ध है, सिख है, ठीक है। केवल अल्पसंख्यक की बात करता है तो सभी अल्पसंख्यकों की बात करनी चाहिए किसी पत्रिका या किसी टीवी चैनल के द्वारा। ऐसा नहीं कि जैन सिख वाले के साथ अन्याय नहीं होता होगा भारत में, ऐसा तो है नहीं, होता ही होगा कहीं ना कहीं ऐसे दबाव के क्षेत्र देखने को मिलते होंगे जहाँ प्रताड़ना का स्तर देखने को मिलते होंगे, पर इनको ज़्यादा तवज्जो नहीं दिया जाता। पर जैसे ही मुस्लिम का कोई पक्ष ऐसा आता है जहाँ पर इनको प्रताड़ना के संदर्भ में नज़र आता है केस स्टडी, तो पूरी सोशल मीडिया से लेकर पत्रिका से लेकर मेन स्ट्रीम स्ट्रीम मीडिया से लेकर इसको तवज्जो से उठाया जाता और भारत के लोकतांत्रिक और व्यवस्थाओं पर ही प्रश्न चिन्ह खड़ा कर देता है, जबकि संख्या में इससे कई गुना अधिक है मुस्लिम अल्पसंख्यक। तो समझ सकते हैं किस फेनोमिना को ये लोग डेवलप करना चाहते हैं। केवल अल्पसंख्यक का अर्थ मुस्लिम नहीं है, मुस्लिम अल्पसंख्यकों की समस्या, सभी अल्पसंख्यकों की समस्या केवल मुस्लिम की समस्या नहीं है। हालांकि समस्या सभी जगह है, मैं इस बात से इनकार नहीं कर सकता हूँ, करता हूँ कि मुस्लिमों में कोई प्रताड़ना का स्तर नहीं है, होते होंगे, ज़रूर है, हो रहे होंगे, उसे सुधारने की ज़रूरत है। साथ ही साथ अगर किसी पत्रिका या किसी को, को अगर बातें उधारने तो इन और अल्पसंख्यकों के बातों के संदर्भ में भी बातें की जा सकती। कभी भी आप न्यूज़ में इस डायल डायलॉमा को नहीं देखे होंगे, आज तक नहीं आप लोग सुने होंगे। अगर सुने होंगे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपने ऐसा कभी देखा है कि किसी सिख या तो किसी जैन या बौद्ध जब प्रताड़ना होती है राज्य की एजेंसियों के द्वारा तो क्या उसे तवज्जो दिया जाता है इन पर पर जब मुस्लिम अल्पसंख्यक के साथ ऐसा होता है तो क्या है यह औपनिवेशिक सोच है, भारत तोड़ो, मुस्लिम और जो हिंदू धर्म के संबंधित दोनों प्रवृत्ति जब 1909 के बाद जो डेवलप हुई है, सांप्रदायिक कॉन्सेप्ट जब तक जब से आया है, उसका एक ही मोटो था, क्या था? भारत की एकता को तोड़ना, जो वर्तमान तक जारी है और यह विभिन्न एजेंसियों के द्वारा की जाती है, एक फंडिंग क्रिएट की जाती है विश्व में। तो इसका कारण यह लेख बताता है, इस चीज़ को समझिएगा। एक सो आपको यह सो मोटो के तहत काम करता है। अगर देख लीजिए, मैं इसका एग्जाम्पल ऐसे भी आप लोगों को दे सकता हूँ, जैसे हिजाब के मामला आया, ठीक ना, हिजाब का मामला हाल हाल में आया, इसके अलग प्रश्न हो सकते हैं, भारत का आंतरिक विषय है, पर इसके मामले में पाकिस्तान को उठता है, तुर्की तुक आ जाता है, ईरान आ जाता है, पूरा अरब कंट्री इसके संदर्भ में आ जाता है। अरे जब फ्रांस में जब बंद है, लग्जमबर्ग में बंद है, या तो यहाँ तक कि चीन में आपके कुरान को बदला जा रहा है, उसके संदर्भ में कोई आवाज़ नहीं उठाएगा, पर भारत के संदर्भ में ये बातें ज़रूर उठाएगा। यहाँ तक कि उसके लिए वाइट पेपर जारी कर देता है, आधिकारिक पेपर उन लोगों का जो ब्लू पेपर है और लोगों का वाइट पेपर भी है वो जारी कर देता है। ऑफिशियल वेबसाइट पर डेवलप ट्विटर पर हैंडल पर ये लोग ट्वीट तक कर देते हैं। तो सोचिए किस प्रकार का लॉबी चलता है। तो ये चीज़ समझना औपनिवेशिक सोच क्या है। और जब भी आपसे पूछा जाए तो, और मैंने इसके संदर्भ में आपको एक बार टैग भी किया है पीएमओ को, पीएमओ ऑफिस को और पीएम को, साथ ही साथ जो विभिन्न संस्थाएं से रिलेटेड है कि भारत को काउंटर, काउंटर थॉटलिज्म पर काम करना चाहिए। अगर इस प्रकार के कभी भी ऐसे मामले आते हैं जैसे अंतर्राष्ट्रीय मामलों में विश्व के पटल पर लोग उठाता है मामला, वैसे भारत को भी उठाने की ज़रूरत है। भारत इस संदर्भ में हम वसुधैव कुटुम्बकम और जो हम सांप्रदायिक सौहार्द की बात करते हैं उस पर चलता है। यहाँ तक तो ठीक है, पर वैश्विक पटल पर हमें इस संदर्भ में मजबूत होने की ज़रूरत है। जैसे ही ईरान, अरब कंट्री या तो पाकिस्तान के संदर्भ में ऐसा काउंटर होता है, उसको वैश्विक पटल पर उजागर करने की ज़रूरत है। हाल के दिनों में रविशंकर जी के द्वारा जो हमारे विदेश मंत्री है, इन पर उम्दा काम किया जा रहा है और जैसा देश वैसा भेष के रूप में बात किया जाए। चीन के साथ जैसे देखिए, देख रहे होंगे हाल में स्पष्ट रूप से बातें, अभी हाल का एक वीडियो आया है, आप लोग उसे ज़रूर देखिएगा कि स्पष्ट होगा कि भारत, वर्तमान भारत सरकार किस प्रकार के औपनिवेशिक सोच को बदलने का प्रयास कर रही है। हाल ही में कल या परसों का वीडियो था शायद, मे बी आज मैंने वीडियो रात को ही देखा है, पर डेट नहीं देखा कब का, पर चीन के संदर्भ में था। चीन के संदर्भ में वो बातें बोली है विदेश मंत्री ने, जो किसी भी राष्ट्र के विदेश मंत्री के द्वारा बोलना का अर्थ उसका कुछ और ही लगाया था। उनके द्वारा ये बोला गया है कि रामायण महाभारत को मैं नए पॉलिटिकल व्यू से डेवलप, उसके संदर्भ में मौका मिलता तो उनको लिखेंगे कि वर्तमान में वैश्विक संदर्भ में वैश्विक पटल पर कौन से राष्ट्र के साथ कौन सा व्यवहार करना चाहिए, वो आपको इसके संदर्भ में स्पष्ट कर, करते हैं। तो ये चीज़ें आपको औपनिवेशिक सोच के संदर्भ में ही डेवलप होता है। तो चीज़ों को ऐसे ही समझिएगा, आपको चीज़ें स्पष्ट करेंगी। और मैं इसी संदर्भ में बातें करता हूँ ताकि आप लोगों को एक व्यू क्रिएट हो सके, ताकि आने वाले समय में आप लोगों को बहुत ही आपको इसका लाभ हो सके। आज इस न्यूज़ को देखिएगा आप लोगों का जी, जीएस पेपर थ्री में निवेश और वृद्धि में विदेशी निवेशकों के पसंद बना है भारत। तो विदेशी पोर्टफोलियो जो इन्वेस्टमेंट है उसमें वृद्धि हुई है और ये चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल सकता है। तो इसमें आपको लगभग इक्यावन हज़ार दो सौ चार हज़ार करोड़ रुपये निवेश मिला है अगस्त में विदेशी पोर्टफोलियो निवेशक के तौर पर। देखिए इस पर एक वीडियो मैं लेकर आऊँगा विदेशी निवेश के संदर्भ में, उसके सारे डायग्राम को कवर करूंगा। सितंबर लास्ट तक ये वीडियो जरूर आप लोगों के लिए आ जाएगा, ताकि इस प्रकार के जो प्रश्न पूछे जाते हैं, विदेशी निवेश क्या होता है, विदेशी निवेशक कौन होते हैं, पोर्टफोलियो निवेश क्या होता है, और भी एसेट क्रिएट करने के लिए क्या-क्या साधन है, सभी के संदर्भ में वीडियो को शामिल किया जाएगा। क्योंकि देखिए वीडियो लंबा हो जाएगा, अभी ही हमको लगता है देखिए एक मिनट, एक घंटा अठारह मिनट का हो गया। तो आप लोग इसे ज़रूर, मैं नेक्स्ट वीडियो में रहेगा वादा कि जब ये सितंबर लास्ट होगा उसमें वीडियो हम लेकर आऊँगा इससे रिलेटेड, ताकि चीज़ों को समझ सकें।
आप लोग चैनल को जरूर शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। फिर हम लोग कल एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।